Forestry के सिलेबस में चार ऐसे सब्जेक्ट हैं अपने जिनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन निकलते हैं या निकलने वाले हैं। ये सब्जेक्ट में पहला आता है अपना सिल्वीकल्चर, जिसे हम लोग फर्स्ट यूनिट में कवर कर चुके हैं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है वो है अपना फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन। इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन निकलते हैं, लगभग सिल्वीकल्चर से थोड़ा कम रहेंगे लेकिन इससे भी आराम से क्वेश्चन निकलते हैं। फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन जो हम लोग, अगर आप कोई मार्केट से बुक लेके आया है तो संभव है कि उनके नोट्स में या जो सब्जेक्ट दिया हो वो फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन ना लिखा हो उन्होंने, उसे कई बार दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता है। एक को बोलते हैं W S T, wood science and technology, और दूसरा पार्ट होता है माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट। इस टाइप से दो पार्ट में कई बार बांट दिया जाता है, लेकिन बाय लार्ज ये फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन के नाम से ही जाना जाता है। तीसरा सब्जेक्ट है agro forestry and social forestry, ये सब्जेक्ट, और चौथा जो है फॉरेस्ट प्रोटेक्शन, ये दोनों ही सिंपल से सब्जेक्ट हैं। सबसे ज़्यादा जो टिपिकल पार्ट है वो यूटिलाइजेशन में आता है, क्योंकि इसमें रट्टा मार वाला पार्ट है जो हम लोग को माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट है। अब ये तो एक टाइप से आप समझ सकते हो कि मुझे लगभग एक घंटा लगेगा इसे एक्सप्लेन करने में, लेकिन आपको अगले पंद्रह दिन लगेंगे इसे याद करने में, क्योंकि इसमें होगा क्या, टिम्बर यील्डिंग प्लांट है। तो मैं एक आपको एक लिस्ट के हिसाब से कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा जिससे आपको दिमाग में एक कुछ हद तक चीज़ें बैठें, लेकिन आपको उनके साइंटिफिक नेम रट्टा मारने हैं। गम यील्डिंग प्लांट्स हैं, लीव्स से निकल रहा है, या जैसे हम लोग ऑयल निकाल रहे हैं तो लीव्स ऑयल है, बार्क से निकल रहा है या रूट से निकल रहा है या हार्टवुड से निकल रहा है, तो हार्टवुड से किस किस से निकलेगा उसके एग्जाम्पल याद रखना। तो ये रट्टा मारा वाला पार्ट है और ये आपका टाइम खाएगा। तो सबसे जो टिपिकल अपना सिलेबस का पार्ट बोल सकते हो वो ये है। दूसरा ऐसे ही रट्टा मारा रट्टा वाला जो पार्ट है वो फॉरेस्ट प्रोटेक्शन में भी आता है। इसमें आता है एंटोमोलॉजी और पैथोलॉजी, जिसमें बीमारियों को रट्टा मारना होता है, कौन सी बीमारी कौन करता है। तो ये वाला पार्ट भी अपने लिए थोड़ा टफ रहता है, लेकिन उसे एक लेवल तक ही अपन लोग स्टडी करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं जाएंगे। तो बाय लार्ज अगर बोला जाए तो ये पार्ट अपना सिंपल है, आसानी से जाता है। सिल्वीकल्चर बहुत बड़ा है, लेंथी हो जाता है और ये रट्टा मार वाला है। इन्हीं से सबसे ज़्यादा आपके क्वेश्चन निकलने वाले हैं, रिमेनिंग से थोड़ा कम ही रहते हैं। तो अपना फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन को देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये समझेंगे कि आखिर ये यूटिलाइजेशन या जो फॉरेस्ट को हम उपयोग कर रहे हैं इसका मतलब क्या निकलता है। तो इस सब्जेक्ट का मतलब क्या है कि जैसे सिल्वीकल्चर है, सिल्वीकल्चर का मतलब है आपके पास एक खाली ज़मीन थी, आपने नर्सरी से पेड़ उस पर लगाए या बीज से वहाँ पर पेड़ लगाए और पेड़ों को पाल पोस के आपने बड़ा किया। ये काम रहा आपका सिल्वीकल्चर का। अब जब उनके पालने पोसते समय थोड़ा बहुत काट छाट हुई, टेंडिंग ऑपरेशन, वो सब कुछ हम कहाँ तक करेंगे, ये यहाँ से लगाने से लेकर के, इनके लगाने से लेकर के इनके काट छाट तक के, यहाँ तक का जो पीरियड है इसे हम लोगों ने डिस्कस किया सिल्वीकल्चर के अंदर। यहाँ पर काटने के पैटर्न पे भी हम लोग थोड़ा बहुत ध्यान देते थे कि जैसे हम पूरे जो एरिया है, आपके पास दो हेक्टर का एरिया है या चार हेक्टर का एरिया है, उसे कैसा काटा जाए, पूरे पूरे खेत को एक बार में काट लिया जाए या धीरे धीरे करके काटा जाए। तो काटने का जो पैटर्न है उसकी स्टडी एक अलग सब्जेक्ट के अंदर करते हैं, वो यहीं पे एप्लीकेबल होता है। इसे बोलते हैं सिल्वीकल्चर सिस्टम। इसे अभी हम लोगों ने स्टडी नहीं किया है क्योंकि आपके सिलेबस पे नहीं है, लेकिन ये सबसे बाद में ज़रूर देखेंगे इसे। अब अपना एक जो तीसरा सब्जेक्ट है Forest Utilization, वो यहीं से स्टार्ट होता है। इसमें जैसे कि काटने का जो तरीका था कि आप पूरे पूरे खेत को एक साथ काटेंगे या छोटा थोड़ा थोड़े पीस करके काटेंगे, ये सिल्वीकल्चर सिस्टम का पार्ट है, वो इसका पार्ट नहीं है। लेकिन यूटिलाइजेशन का मतलब है कि हम जंगल से रिसोर्सेज कलेक्ट करेंगे, उनको यानी कि कलेक्शन करना मतलब उनको हार्वेस्ट करना। अब आपने जो जंगल से चीज़ें कलेक्ट करते हो वो सही फॉर्म में नहीं होती हैं, तो आप उनको क्या करोगे, प्रोसेस करोगे, उन्हें सेग्रीगेट करोगे। अगर अननेसेसरी चीज़ें हैं उन्हें हटा दोगे तो वो उसको सही फॉर्म में लेके आओगे। इसे बोल दिया हमने कन्वर्जन। फिर आप कन्वर्ट करके जो प्रोडक्ट है उसे मार्केट तक भेजोगे, ये रहा ट्रांसपोर्टेशन, और मार्केट में जाके बेच दोगे, ये हो गया आपका डिस्पोजल। तो ये वाला जो पार्ट है इसे हम लोग स्टडी करते हैं Forest Utilization के अंदर, यानी कि कहाँ से रिसोर्सेज को कलेक्ट करना, कन्वर्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना और डिस्पोज कर देना। अब ये जो हार्वेस्टिंग है, अगर आप माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट है जैसे कि पत्तियाँ कलेक्ट करनी है, अपने एमपी में तेंदूपत्ता कलेक्ट किया जाता है, तो ये जो कलेक्ट करने का काम है उसका अलग होगा, वो तो आप सिल्वीकल्चर सिस्टम से कन्फ्यूजन की सवाल ही नहीं बनता उसमें। गोंद जो है ग्लू, उसे कलेक्ट करना है तो उसे आप समझ सकते हो। और अगर टिम्बर की बात की जाए तो यहाँ पेड़ों को कैसे कलेक्ट करोगे, पेड़ों को आप काटोगे।
तो यहाँ पेड़ों के काटने की बात की जा रही है। हम ये तरीके बात नहीं करेंगे कि आपका एक जो खेत है वो पूरा का पूरा काटना है या उसके पीस पीस काटना है। वहाँ वे ऑफ जो पेड़ों का जो है उसके बारे में बात नहीं करेंगे। यहाँ पर अपना सीधा सा है कि आपके पास जो भी तरीका हो, आपने पहले से सिल्वीकल्चर सिस्टम जो भी चल रहा हो, हम वहाँ पर जाएंगे, पेड़ों को काटेंगे और बाहर निकाल के ले आएंगे। तो ये जो थीम रहेगी ये रहती है अपनी Forest Utilization की। तो आपको इसकी अगर डेफिनेशन आ जाती है, अक्सर ऐसा हुआ है कि वो सीधी सीधी डेफिनेशन दे देते हैं। मेजोरिटी जो अपने स्टेट लेवल के क्वेश्चन हैं, ऐसे एग्जाम जिनमें 20, 25, 30 तक आते हैं, इवन जो ऑप्शनल हैं सीधे सीधे 100 क्वेश्चन 150 क्वेश्चन के, उनमें भी सीधा डेफिनेशन दे देते हैं और आपसे पूछ लेते हैं कि ये क्या है। तो पहला ऑप्शन आ गया जैसे सिल्वीकल्चर है, Forest Utilization है, फॉरेस्ट मैनेजमेंट है, फॉरेस्ट प्रोटेक्शन है, ऐसे ही चार डेफिनेशन दे देंगे। आगे क्वेश्चन भी देखेंगे इस पर, बिल्कुल सेम क्वेश्चन आया हुआ है इस पर। अब इसके अंदर हम बेसिक देखा जाए कि टोटल क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इसके पर्पज़ ये है कि आपको एक थीम समझ में आ जाए कि हम लोग जो वुड साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला जो आगे का पार्ट है उसमें क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे। जैसे कंफ्यूजन चीज़ है ना हो, अक्सर ऑनलाइन के साथ ये समस्या रहती है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं होता है तो हवा हो जाती हैं चीज़ें। तो सबसे पहले तो हम पार्ट यही देखेंगे कि जंगल से जो रिसोर्सेज हैं उन्हें कलेक्ट कैसे किया जाए। तो कलेक्शन में जो टिम्बर है वही एक्चुअल में मेजर रिसोर्सेज है, तो उसी को हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। जो माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स हैं उनकी कैसे रिसोर्सेज, उनकी कैसे हार्वेस्टिंग की जाए, वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंडर नहीं आता है। कहने का मतलब है कि जो माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट है उसे बाय लार्ज जो जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट कमेटी है, ट्राइबल्स हैं, वही कलेक्ट करते हैं। तो उसे हम लोग जो ट्राइबल इकोनॉमी है या फॉरेस्ट इकोनॉमी है उसके अंदर डिस्कस करते हैं। यहाँ पर उन चीज़ों को नहीं देखा जाता है। यहाँ पर वो चीज़ें देखी जाती हैं जहाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट डायरेक्ट इन्वॉल्व होता है, यानी कि जैसे टिम्बर हार्वेस्टिंग। तो यहाँ सबसे पहले तो हम यही देखेंगे कि पेड़ों को काटना कैसे है। आप केवल कुल्हाड़ी से काटोगे, आरी से काटोगे। तो एक तो अपनी जो थीम चलेगी इसमें पूरे डिस्कशन की, उसमें यही चलेगी कि पेड़ों को कैसे काटा जाए, काटने के लिए कौन-कौन से हथियार यूज़ होंगे, कैसे काटा जाएगा, काटने के भी कुछ नियम कानून हैं जिससे सही तरीके से जो टिम्बर है उसकी बर्बादी ना हो, आप ज़्यादा से ज़्यादा सही तरीके से टिम्बर निकाल पाए, जो मजदूर हैं उन्हें कोई दिक्कत ना आए। तो उसके कुछ रूल है, फिलिंग रूल बोलते हैं, उनको डिस्कस करेंगे।
और जब पेड़ कट गया तो आपको पता है कि पेड़ जब गिरा है तो उसके साथ उसकी ब्रांचेज होंगी, तो आप ब्रांचेज वगैरह हटा करके उसे एक लॉग फॉर्म में लेके आ जाओगे, तो उसे बोलते हैं कन्वर्जन। तो वो सारी चीज़ें हम लोग करेंगे। इस जो कन्वर्जन तक वाला पार्ट है उसे इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद जब आप वहाँ पर कन्वर्ट कर लेते हो फॉरेस्ट एरिया में, फिर आपको लेके जाना होता है डिपो में, फॉरेस्ट डिपो में। कहने का मतलब है कि आप जंगल से काट के सीधी की सीधी किसी चीज़ को फैक्ट्री में नहीं बेच सकते। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट का काम है, तो वहाँ सेलिंग के लिए एक बीच में इंटरमीडिएटरी होती है। तो फॉरेस्ट में जो अलग-अलग हिस्से हैं वहाँ से ऐसे जो रिसोर्सेज कलेक्ट किए जा रहे हैं, जैसे टिम्बर कलेक्ट किया जा रहा है, उसे वहाँ से ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है एक एरिया में, एक जैसे चौड़ा, जैसे अपना प्लेइंग ग्राउंड होता है, ऐसा एक एरिया होता है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, जिसे बोला जाता है डिपो, डिपोट। स्पेलिंग होगी उसकी D E P O T, depot. अब ये जो डिपोट है जहाँ पर ये टिम्बर पहुँच जाएगा, ये डिपोट वाले क्या करेंगे, इनके आसपास के, सपोज मैं ग्वालियर में हूँ, एक बेसिक थीम आपको पता है कि ग्वालियर है, ग्वालियर में ही पास में एक फॉरेस्ट डिपोट है। अब ये डिपो क्या करेगा कि जो आसपास के ज़िले हैं या पूरे ग्वालियर में ही बहुत सारे एरिया होंगे जहाँ लकड़ी की कटाई का काम चल रहा होगा, तो ऐसी बहुत सारी जगह से टिम्बर यहाँ आता रहता है। अब डिपो वाला जो डिपार्टमेंट का पार्ट है, ये क्या करेंगे कि ये जो लकड़ी आई है उसे करेंगे सेग्रीगेट, उसे क्वालिटी के हिसाब से, स्पीसीज के हिसाब से, जैसे कि टीक की लकड़ी डिपो के एक हिस्से में रख दी, साल की अलग है, नीम की अलग है, तो उसे स्पीसीज वाइज अलग-अलग हिस्से में रखेंगे, सेग्रीगेट करेंगे, उनकी ग्रेडिंग करते हैं, क्वालिटी वन की लकड़ी अलग, क्वालिटी टू की लकड़ी अलग, क्वालिटी थ्री की लकड़ी अलग। तो डिपोट वाले क्या करेंगे, टिम्बर जो आया है उसकी ग्रेडिंग करेंगे, वहीं पे इनकी बोली वगैरह लगाई जाती है, बेचने का काम होता है, तो डिपोट में ही ग्रेडिंग का काम होगा, वहीं इनकी ऑक्शनिंग होगी। और ऑक्शनिंग जो होती है उसमें जैसे कोई पेपर मिल है, फार्मर भी हो सकता है, मैं भी चलो सपोज मुझे घर में वुडन वर्क कराना है, मैं जाके डिपोट से लकड़ी लेके आ गया, सस्ती पड़ती है, प्लाईवुड इंडस्ट्री है, पेपर इंडस्ट्री है, सब के सब वहाँ से डिपो से लकड़ी उठा लेते हैं। तो एक तरीका है। तो ये जैसे मैं ख़रीद के ले आया, मैं ख़रीद के ले आ गया डिपोट से, तो ये एक टाइप से डिस्पोजल का काम हो गया। तो ये पूरा फ्रेमवर्क है जिसे हम लोग स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं कि ये चीज़ें कैसे रन होती हैं। तो चलो सबसे पहले स्टेप में बढ़ने से पहले थोड़ा बहुत हिस्ट्री देख लेते हैं कि ये पेड़ों के काटने से रिलेटेड काम।
पेड़ों के काटने में क्या होता था कि जब अंग्रेज़ थे उस टाइम पे फॉरेस्ट पे कोई बहुत ज़्यादा काम तो होता नहीं था। हम फॉरेस्ट को हमेशा ये समझते थे कि जंगल है, लगा है, काट लो, उससे क्या बर्बाद है, चार पेड़ अगर बर्बाद भी हो गए तो अपना क्या जा रहा है, इनके देश वालों का बर्बाद है, ब्रिटिश का तो कोई बर्बाद था नहीं। तो उस पर जो कटिंग के मेथड है उस पर कभी ध्यान नहीं दिया गया। बाद में क्या किया गया कि जब आप इस वीडियो के लास्ट में पहुंचोगे तब आपको पता पड़ेगा कि हम लोग जंगल से जो लकड़ी काटते हैं उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा लगभग 40 से 50 परसेंट तक बर्बाद हो जाता है। लगभग 50 परसेंट लकड़ी जो है जंगल में जो खड़ी है वहाँ से काट के आप ले आए और जब फाइनल डिस्पोजल है इंडस्ट्री तक पहुँचते पहुँचते लगभग 50 परसेंट लकड़ी बर्बाद हो जाती है। अब 50 परसेंट आज के टाइम पे बर्बाद होना बहुत बड़ा डैमेज है, क्योंकि आप उतना बर्बाद होगा तो आप नए पेड़ काटोगे, फिर आपको समझ में आएगा चार की जगह हमें दस पेड़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो इस पे यानी कि ये जो Forestry Utilization का जो फ्रेमवर्क है इस पे काम करने की ज़रूरत थी। देश आज़ाद हो गया था तो उस टाइम पे कुछ लोग आए, उन्होंने नेहरू जी से भी बात की कि भाई ऐसा ऐसा चलना है। तो उस टाइम से जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वो एग्रीकल्चर और Forestry की फील्ड में थोड़ा ज़्यादा ही वर्क एंथुसियाज्म था, ज़्यादा ही वर्क करना चाहती थी। तो उन्होंने उस टाइम पे एट्टी फिफ्टी सेवन, ये nineteen fifty seven, nineteen fifty seven में अपने एफ आर आई में एक लॉगिंग ब्रांच खोली गई। ये दो पर्सन थे जिन्होंने उस पर मेनली काम किया, लेकिन अपन को ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है एमपी के लिए। इसका बताने का हमारा केवल यही पर्पज़ होता है कि आप में से अगर कोई हायर एग्ज़ाम दे देगा तो कम से कम इतना पता रहेगा कि ये चीज़ें हैं। अपने एग्ज़ाम ओरिएंटेड जितना ज़्यादा इसमें है नहीं। बाद में जब एफ आर आई वाले आए, बाद में थोड़ा नेहरू जी तक बात पहुंची तो उन्होंने फिर फंड वगैरह रिलीज कर दिया कि टिम्बर की बर्बादी कम हो। तो फिर उन्होंने जम्मू कश्मीर में एक जगह है बटोट, वहाँ पर लॉगिंग ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की। यानी कि एक ऐसा स्कूल था जहाँ पेड़ को कैसे काटा जाए उसकी ट्रेनिंग दी जाती थी। तो ये हिस्ट्री वाला इतना ही है कि लॉगिंग ट्रेनिंग सेंटर कहाँ पर है, तो बटोट जम्मू कश्मीर में है। 58-59 के आसपास खोला गया था। ये ऑप्शन से आपको पता पड़ जाता है, बस बटोट पता होना चाहिए। अब एक क्वेश्चन देख लेते हैं अपना Forestry जो यूटिलाइजेशन की डेफिनेशन का है कि ब्रांच ऑफ Forestry जो कि पेड़ के काटने, उनके कन्वर्जन, उनके डिस्पोजल और यूज से जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट है उससे जुड़ी होती है, उसको हम क्या बोलते हैं। तो सीधी सीधी सी बात है कि वो आएगी अपनी Forest Utilization, लेकिन चारों ऑप्शन ज़रूर पढ़ें आप, इसमें Forest Utilization अपनी आ जाएगी। अब अपना जो पेड़ का काटने वाला जो मुद्दा था उसे डिस्कस करते हैं। इस पूरे मुद्दे को थोड़ा आसान करने के लिए अपन ऐसा कर सकते हैं कि इसे तीन पिलर में डिवाइड कर लेंगे।
पहला पिलर जो रहेगा इसमें हम डिस्कस करेंगे कि हम पेड़ों को कैसे काटेंगे और कैसे उन्हें कन्वर्ट करेंगे। इतने वाले जो हिस्सा है उसे करेंगे, फिर बाद में हम ट्रांसपोर्टेशन वाली चीज़ों को समझ लेंगे दूसरे पार्ट में। तो पहले पार्ट में हम इतने ही देखेंगे पेड़ों को काटना और उन्हें कन्वर्ट करना। अब जब काटने की बात आएगी तो काटने के लिए क्या चाहिए, आपको हथियार चाहिए। तो इसमें हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन से टूल हमें यूज होते हैं। आप जब काट कटाई करेंगे पेड़ों की, जंगलों की जब कटाई करेंगे तो कब करना चाहिए हमें कटाई, कटाई के क्या तरीके होंगे, और काटने के बाद जो लॉग निकलता है, क्योंकि पेड़ जो है सीधा-सीधा पेड़ पड़ा हुआ है, उस पेड़ में ब्रांचेज होंगी, आप ये ब्रांचेज को हटाते हो जिससे एक लॉग बन जाए। इसे बोलते हैं लॉग मेकिंग या लॉगिंग। क्या बोलेंगे इसे? लॉगिंग। और जो लंबा पेड़ होता है तो हम उसे छोटे-छोटे पीस में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसको टर्म यूज किया जाता है बकिंग। ये बकिंग टर्म कई बार आ चुका है, आपको आम जो अपने बुक्स हैं उनमें नहीं मिलेगा, लेकिन ये कई बार पूछा जा चुका है। और इसके बाद जनरली हम लोग लॉगिंग और बकिंग तक रुक जाते हैं, लेकिन कुछ एक्सट्रीम केस में हम लोग उसे कन्वर्जन भी कर देते हैं। कन्वर्जन का मतलब है जब हमने पेड़ काटा है तो वो कैसा होता है, गोल इस टाइप का। अब इसमें भी जब हम लोग आरा मशीन में लेके जाएंगे तो ये कैसा बनेगा, ऐसा स्क्वायर में फट्टे बनते हैं इसके। तो ये साइड की जो लकड़ी है उसका कोई मतलब होता नहीं है। खाली पीली में ट्रांसपोर्टेशन भी उतना ज़्यादा कर नहीं पाते क्योंकि इस एरिया बहुत घेरती है। इसे हम लोग कन्वर्जन के टाइम पे फिर से डिस्कस करेंगे। तो इसे कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये वाला जो हिस्सा है उसे हम अभी देख करते हैं, डिस्कस करेंगे एक एक करके। तो सबसे पहले देखेंगे कि पेड़ों की काटने के लिए कौन-कौन से हम टूल यूज करते हैं। जैसे पहला टूल है, अब अक्सर अपने पास रहता है, जैसे एक है कुल्हाड़ी, दूसरा है बिल हुक, सॉ मतलब आरा मशीन, वेज, पिकरून। ये आपने ज़्यादातर को सुना भी होगा, लेकिन फिर भी एक एक करके देख लेंगे, उनसे रिलेटेड जो चीज़ें जुड़ी हुई है वो देखेंगे। तो पहला अपना टूल आ जाता है कुल्हाड़ी। आपने कुल्हाड़ी देखी हुई है। यहाँ पर जो कुल्हाड़ी दिख रही है ये है यूरोपियन कुल्हाड़ी। में क्या होता है, ये मेटल का हेड होता है और ये अपना हैंडल हो गया। ये जो हेड है इसका, इसे बोलते हैं हम लोग फेस, इसे बोल देते हैं बैक, ये इसका पिछाई है। यहाँ पर जो होल होता है इसे बोला जाता है होल या आई, आँख। अब अपने यहाँ डिफरेंस थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। अपने यहाँ जो इंडिया है, आपने अगर उनके देखा होगा तो अपने यहाँ के जो होल होते हैं वो बिल्कुल सर्कल होते हैं, गोल होते हैं। अपन डंडा जो लिया और उसमें फंसा दिया।
इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि हम लोगों का इतना एक्सपीरियंस नहीं है पेड़ों को काटने में, हम लोग इस टाइप की चीज़ें ज़्यादा करते नहीं हैं जो नेचर को हार्म पहुँचे। लेकिन जो यूरोपियन सोसाइटी है वो ये कन्वर्जन पे बहुत लंबे टाइम तक उनका काम रहा है, जंगल साफ़ कर डाले उनने काट काट के, तो वो इसमें थोड़ा एडवांसमेंट है कुल्हाड़ी में। उनके में क्या होता है कि यहाँ जो होल होता है वो ओवल टाइप का होता है, चपटा होता है थोड़ा। तो जब इस टाइप से वो लकड़ी जो है, ये जो हैंडल है, जब वो फंसा देते हैं तो उसमें क्या है कि जब वो इससे काट रहे हैं तो ये घूमता नहीं है, इधर उधर नहीं मूव करता। तो बस यही एक आता है क्वेश्चन कि यूरोपियन और जो अमेरिकन एक्स है उनका ओवल शेप का होता है इसका होल होल या आई, जबकि इंडियंस का अपना राउंड होता है। ये भाई मेटल का बना होता है, ये वुडन का होता है, ये नॉर्मल सी चीज़ है। दूसरा इसमें क्वेश्चन तो कुछ और नहीं आएंगे, बस बेसिक खाली पीली की चीज़ें बता देता हूँ कि इसका वजन कितना होता है। जनरली हम लोग एक से डेढ़ किलो, ज़्यादा से ज़्यादा दो किलो तक की वजन की हम कुल्हाड़ी यूज़ करते हैं। फिर अगर आपको बड़े पेड़ काटना है तो उसमें ये छोटी काम ज़्यादा नहीं कर पाती, तो फिर हम लोग ढाई किलो तीन किलो तक ले सकते हैं। लेकिन ढाई तीन किलो के लिए थोड़ा पहलवान आदमी चाहिए, मेरे जैसा होगा तो वो डेढ़ किलो भी उसे बहुत भारी लग जाएगा, वो उसी में न पड़ जाए। एक तो हो गई कुल्हाड़ी। दूसरा देखते हैं बिल हुक। इसे अक्सर आपने नारियल पानी वालों के पास देखा होगा। ये बिल हुक के साथ अच्छी क्या है कि ये पूरा फोर्स जो है ना आसानी से छोटे से एरिया में लगाया जा सकता है। कुल्हाड़ी की, कुल्हाड़ी में आप लंबा डंडा होता है तो फोर्स ऐसी जगह है जहाँ बहुत ज़्यादा हैवी फोर्स की ज़रूरत है वहाँ यूज कर लेते हैं। बिल हुक के लिए बहुत ज़्यादा फोर्स वाली जगह है, आपको जगह छोटी हो और ज़्यादा फोर्स की ज़रूरत ना हो, वहाँ पर ये आसानी से अपन काम कर लेते हैं इससे। तो जैसे नारियल वाला है या फिर अक्सर जो बम्बू है, अपना बांस जो है, उसकी जब भी कटाई का काम होता है हम लोग बिल हुक को ही यूज करते हैं ज़्यादातर केस में, छोटी मोटी कटाई छटाई के काम में। तो दूसरा ऑप्शन बिल हुक हो गया। तीसरा है सौ, जो अपनी आरी आ गई। अब यहाँ आरी अपने काम की है। यहाँ पर जैसे कि आरी के जो लंबाई है, कितनी मोटाई, ये अपने काम की नहीं है एमपी वालों के। बस आपको ध्यान रखना है आरी से रिलेटेड जो शब्द हैं वो काम के हैं और आरी के जो टाइप्स हैं वो काम के हैं। जैसे ये जो टाइप है सौ का, इसे बोलते हैं cross cut saw. Cross cut का मतलब ये जो लॉग है ये दोनों साइड से आर पार जा रहा है, लंबा है, आर पार जा रहा है, इसे बोलते हैं क्रॉस कट सॉ।
इसमें जो टूथ है उन पे थोड़ा कभी-कभी देख लिया जाता है कि किस टाइप के टूथ हैं। तो इसमें दो दो टाइप के दांत होते हैं, एक होता है पैग टूथिंग और दूसरा होता है रैकर्स टूथिंग। पैग टूथिंग का मतलब इसके सभी दांत एक जैसे होते हैं और रैकर्स टूथिंग का मतलब है यहाँ पर दो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के दांत होते हैं। ये जो रैकर होते हैं इनका काम होता है जो आप काटते हो तो यहाँ पर जो फाइबर है उनको काटना, और ये जो पैग है इनका काम होता है वहाँ पर जो आपने काट दिया उसे स्कर्फ से जो खांचिया जो बन रहा है उससे बाहर निकाल देना। तो आपको बस इतना याद रखो कि यहाँ पर टूथिंग दो टाइप की होती है, पैग टूथिंग और रैकर्स टूथिंग। अब अपना जो सौ का टाइप छूट गया था कि ये एक है क्रॉस कट सा, दूसरी सौ है वो है बो सौ। बो मतलब अपना तीर, वो कमान जो है अपना बो और एरो, तो बो मतलब धनुष। तो दूसरी कौन सी सौ है? बो सौ, या इसे बोलते हैं वन मैन सौ। कई बार पूछा जा चुका है वन मैन सौ, यानी कि वो सौ जिसे एक आदमी आराम से चला ले, तो आप लोगों ने चलाई होगी इसे भी। दूसरा टाइप हो गया बो सौ या वन मैन सौ। तीसरा है, ये तो क्रॉस कट सौ यहाँ पर देख ही चुके हैं। तीसरा है प्रूनिंग सौ, ये रही प्रूनिंग सौ। अब इसमें क्या है, वैसे तो आपकी नॉर्मल है ये। प्रूनिंग क्यों बोला गया है, क्योंकि फॉरेस्ट एरिया में हम लोग इससे जब पेड़ होता है उसके ऊंची कोई डाली है, छोटी मोटी डाली काटनी हो हमें, यानी कि उसकी प्रूनिंग करनी हो, तो इसे हम एक डंडे पे बांध देते हैं और यहाँ पर रस्सी से बांध के हम इसे चला लेते हैं, तो वहाँ प्रूनिंग का काम हो जाता है, इसलिए इसे हम बोलते हैं प्रूनिंग सॉ। क्या बोलेंगे इसे? Pruning saw. एक चौथी सॉ होती है जिसे बोलते हैं पावर सॉ। क्यों? क्योंकि इसके पीछे लगा होता है इंजन। तो चौथी सॉ कौन सी हो गई? पावर सॉ। तो आपके है बो सॉ या one man saw, cross cut saw, pruning saw और पावर सॉ। ये भी पावर सॉ का ही टाइप है, लेकिन ये जो हम लोग फैक्ट्रियों में देखते हैं वो वाला है। इसे क्यों बताया गया है यहाँ पर? क्योंकि इसमें जो आरी होती है वो बिल्कुल पूरा घूमती रहती है, इसका कोई एंडिंग नहीं है। इसमें भी पावर सॉ में भी कोई एंडिंग नहीं, दोनों ही पावर सॉ के टाइप है। वो एक थोड़ा हैंड है, छोटा मॉडल है, ये बड़ा मॉडल है, दोनों में ही पावर लग रही है। और इन दोनों के साथ खासियत ये है कि आप अगर इससे पहले वाली सॉ देखोगे तो इनका एक स्टार्टिंग पॉइंट है और एक एंड पॉइंट है, जबकि ये सॉ ऐसी है जिनकी ब्लेड का ना कोई आदि है ना अंत है, ये चलती है तो पूरे नॉन एंडेड सर्कल में चलती है। बस यही अपने मेन मतलब का है जो क्वेश्चन यहाँ से निकलता है, और कई बार निकला है क्वेश्चन यहाँ से।
अब यहाँ पर सौ से रिलेटेड एक तो ये सौ के टाइप वगैरह आएँगे, उसे आप हैंडल कर लोगे आराम से क्वेश्चन। दूसरा सौ के जो टीथ आते हैं, जो दांत हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि बैक टूथिंग या रेकर्स टूथिंग है, तो आप वो कर लोगे। कई बार आता है कि जब सौ के जो टीथ हैं वो सभी के सभी एक से हैं तो उन्हें क्या बोलेंगे, तो वो पैक टूथिंग है। अगर उसमें काटने वाले दांत हैं वो अलग हैं, जैसे हाथी के दांत होते हैं खाने वाले और दिखाने वाले अलग-अलग, वैसे ही इसमें है कि काटने वाले अलग हैं और उसे बाहर निकालने वाले अलग, तो वो रैकर टूथिंग की बात कर रहा है। अब सौ में कई बार ये जो रिलेटेड टर्म है, सौ से रिलेटेड टर्म है, इन पे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। ये आपके नोट्स में नहीं है तो जहाँ आपको नोट्स में जगह मिले वहाँ लिख लो, या कोई दो चार पेज बीच में लगा लेना उसमें। अब इसमें टर्म कौन-कौन से हैं, जैसे ये कोई सौ है, इसकी जो इधर का जिधर से दांत है इसे बोलते हैं हम लोग फेस, ये पीछे का है ये उसकी पिछाई है, इसे बोलते हैं बैक, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा, यहाँ पर जो दो टीथ हैं इनके बीच का जो स्पेस है इसे बोलते हैं स्पेस। यहाँ पर एक टर्म आएगा गुलेट। स्पेस का मतलब यहाँ से दो के बीच में, और जो इनकी ओपनिंग है वो किस हिसाब से, क्योंकि जो दांत हैं कुछ में दांत इस टाइप के होते हैं, कुछ में दांत जो हैं इस टाइप के जैसे बता रहा हूँ, और या किसी में होंगे इस टाइप के, या किसी में इस टाइप के। तो इनके बीच का जो स्पेस है वो तो हो गई आपका स्पेस। गुलेट का मतलब इनका जो ओपनिंग है उससे रिलेशन है। एक टर्म आता है यहाँ पिच। पिच का मतलब है जैसे अपन बोलते हैं कि किसका कितना पिच है, हाई पिच लो पिच, यानी कि जो टीथ हैं वो झुके होते हैं साइड की तरफ। जैसे आप अगर इसमें ध्यान दोगे तो जैसे ये टीथ है ये इधर को झुका है, ये इधर को आ गया, जैसे ये इधर को है, ये इधर को है, ये इधर को है, ये भी इधर को ही है, ये इधर को गया है। तो जो दांत है वो दाएँ बाएँ, एक इधर को दूसरा इधर को, फिर इधर फिर इधर, तो ऐसे झुके होते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि जैसे ब्लेड है इसकी मोटाई यहाँ पर इतनी है, लेकिन दांतों को आप साइड से झुका करके इसकी जो कटाई वाला एरिया है उसे थोड़ा बढ़ा देते हो। इससे क्या फ़ायदा होता है कि जब आपकी आरी नीचे भी जाती है तो ऊपर का हिस्सा फंसता नहीं है उसमें। तो ये जो है झुकना, इसे बोलते हैं पिच।
एक होता है टर्म कर्फ। कर्फ का मतलब वो जो खांचा जिसे वो काट रहे हैं उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलते हैं कर्फ। जो काटा जा रहा है इसे क्या बोलेंगे, कर्फ। नेक्स्ट है गेज। ब्लेड आपकी जो है वो हाई गेज की है या लो गेज की है, तो यहाँ गेज वाला एक इशू आ जाता है, पतली ब्लेड है या मोटी ब्लेड है। तो गेज है, कर्फ है, सेट का मतलब टीथ कितने बैंड है, पिच, गुलेट, ये जो टर्म है इन्हें रट्टा मार लेना है, इन पे अपने क्वेश्चन आ जाते हैं। नेक्स्ट कुछ और टूल हैं छोटे मोटे, जैसे कि एक होता है वेज। वेज का मतलब जैसे अपना इस टाइप का वेज प्रिज्म देखा था हम लोगों ने, इस टाइप का आपने देखा होगा, लकड़ी फाड़ते हैं तो हम लोग वहाँ फंसा देते हैं जिससे आराम से उसे फाड़ सकें। <clears throat> एक टूल है जिसे बोलते हैं can't hook, can not hook, लेकिन है ये कैन जैसा, ये हुक कर सकता है। पर्पज क्या है इसका, अगर आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में या डिपो में काम कर रहे हैं, आपको अगर दो चार लोग हो तो, तो आप हाथ से उन्हें अगर रोलिंग करके कहीं घुमा के ले जाना है उन्हें, आप ले जा सकते हो। लेकिन अगर आपको दिन भर पेड़ों को घुमा घुमा के लेके जाना हो तो पता पड़ा किसी को घुमा रहे थे हाथों से, हाथ नीचे दब गया आपका, हाथ अपनी उंगलियां फिंगर चली गई। तो उसके लिए अगर लॉक को घुमाने की ज़रूरत है तो हमें किसी टूल की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर एक टूल है कांट हुक। यह क्या करता है, कोई घूम रहा है तो उसे स्टॉप करने में या उसे रोलिंग करने में, घुमाने में, टर्न कर दो लकड़ी को। सुखाते समय भी हमें टर्न करने की ज़रूरत है कि जैसे अपन कपड़े सुखाते हैं, अपन ने पहले एक साइड सुखा लिया, धूप कम थी तो पहले ऊपर सुखा दिया, फिर पलट देते हैं कुछ टाइम बाद। तो वैसे ही रोलिंग करने में तो वहाँ पर ये कांट हुक बहुत काम की चीज़ आती है। नेक्स्ट टूल है अपना पिक रूम। अगर आपको लकड़ी, छोटी मोटी लकड़ी है, उन्हें खचोर के बाहर लेके जाना है तो कैसे लेके जाओगे, तो ये है, इसमें चोंच लगी होती है, ऐसे उठा के सीधे मारते हैं, उसमें लकड़ी में घुस जाता है, खचोर के लिए चले जाते हैं। नेक्स्ट है डीबार्किंग स्पैड। ये अलग अलग टाइप के हो सकते हैं। इसका पर्पज़ है कि जब हम पेड़ को काट देते हैं तो जो उसके ऊपर बार्क लगी है उसे जल्दी से निकालना होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो बार्क है इसके अंदर का जो पार्ट है ये होता है लिविंग, तो इसमें फ्लोएम वगैरह होता है, फूड स्टोर होता है। तो अगर आपने ऐसे पेड़ काट के छोड़ दिया तो बहुत जल्दी जो इंसेक्ट पेस्ट हैं, कीड़े मकोड़े हैं, वो अटैक कर देते हैं इसमें, और वो उसके सॉफ्ट जो टिश्यू है उसे खाने के चक्कर में वो यहाँ घुसाते हैं। फिर वो क्या करते हैं, वो जब आई गए हैं तो ये जो टिम्बर है उसके अंदर होल कर देंगे, उसी में अपना घर बना लेंगे, पूरा परिवार चलेगा उनका। तो डिपार्टमेंट कोशिश करता है कि जैसे ही आपने पेड़ को काट लिया जल्दी से जल्दी इसकी बार्क हटा दी जाए। इससे एक तो ये जो कीड़े मकोड़ों की जो अटैक वाला इशू है वो भी अपना सॉल्व हो जाएगा।
दूसरा, ये जो लकड़ी है सूखना होगा, इसे सुखाना होगा, जिसे सीजनिंग बोलते हैं, वो थोड़ा फास्ट हो सकता है। ये अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, जैसे डिबार्किंग नाइफ है या डिबार्किंग स्पैड है। बस आपको डिबार्किंग समझ में आना चाहिए कि क्यों करते हैं और क्या होता है, बस ख़त्म काम। नेक्स्ट कुछ और टूल हैं, जैसे कि मेजरिंग स्टिक। अब आप लोग जैसे वो छोटे टैप आते हैं, टेलर टैप जिसे बोलते हैं, ये तो लेके घूमते नहीं रहोगे जंगलों में। आपको जब भी पेड़ काटना होता है तो तीन तीन मीटर के लॉग में कन्वर्ट करना होता है, अगर स्टैंडर्ड साइज में आप बना रहे हो तो। फिर क्या करते हैं कि ऐसी एक स्टिक ले लेते हैं, दोनों तरफ की लगी होती है उसमें, तो कोई पेड़ कटा उस पर रखी, थोड़ा घूंसे मार दिए दोनों तरफ, तो स्टिक ने वहाँ पर लॉग में छेद कर दिया। जैसे ही उसने छेद कर दिया, ये स्टिक लेके उसके पीस पे आगे बढ़ गया। यानी कि जैसे ये एक पेड़ बड़ा सा गिरा था, इनने स्टिक यहाँ से लगाई, यहाँ पर जैसे ही थोड़ा हाथ से ठोक दिया, वो कील अंदर घुस गई, यानी कि मार कर दिया। फिर ये आगे गए और इनने फिर तीन पे लगा दिए। तो इस टाइप से ये तीन तीन मीटर के, थ्री थ्री मीटर के इनने ऐसे दस दस फीट के ऐसे इनने लॉक के पीस कर लिए, जिससे जब उसका हम कन्वर्जन करेंगे, बकिंग करेंगे, पेड़ को छोटे छोटे पीस में काटेंगे, तो वहाँ से हम कर सकें। तो ऐसे मेजरिंग स्टिक की ज़रूरत पड़ती है हमें। लॉग हुक की भी ज़रूरत है। देखो कांट हुक, कांट हुक का काम होता है आप उसे रोल कर लो, लेकिन उससे आप टांग के लेके नहीं जा सकते हैं। टांगना है तो उसे हुक की ज़रूरत होगी, तो वो होती है लॉग को पकड़ने वाला हुक, यानी कि लॉग हुक। नेक्स्ट टूल है स्टेम टाइटनर या केबल पुलर। ये स्टेम टाइटनर और केबल पुलर की कब ज़रूरत होती है? जब हमें कोई पेड़ को काटना है और हमारे पास लिमिटेशन है, जैसे आपका घर है, ये आपके पेड़ काटना था, आपके घर में खड़ा था, तो आपकी मजबूरी है कि इसे इधर ही गिराना है, इधर नहीं गिरना चाहिए। पड़ोसी के कंपाउंड में गिर गया तो डंडे पीटेगा, तो भाई उधर नहीं जाना है। तो फिर आप क्या करोगे, पेड़ को काटोगे लेकिन रस्सी से इसे बांध रखोगे, जिससे धीरे धीरे करके आप उससे टाइट करके ये स्टेम टाइटनर जो है वो रस्सी काटते जाएंगे, टाइट करते जाएंगे, तो पेड़ को पूरा झुका लेंगे अपनी कंपाउंड में और यहाँ पटक देंगे। तो इस टाइप से स्टेम टाइटनर जो है वो अपना काम कर देता है। अब ये तो रहे पुराने तरीके, आज के टाइम पे बहुत सारा एडवांसमेंट हो गया है। जैसे आजकल हम लोग ऐसी बड़ी मशीनें लेके आ गए हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़ में यही सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, मैकेनाइजेशन हो चुका है वहाँ फॉरेस्ट का। इस टाइप के आते हैं और वो बिल्कुल नीचे से काट लेते हैं, यहाँ से पूरा ऑटोमेशन हो गया उनका। तो ऐसी बड़ी मशीनें हैं, उनसे भी काट लेते हैं। तो अब ये जो पेड़ों का काटने वाला था, जो हम लोगों ने टूल वूल डिस्कस किए, इनके कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, इसके बाद फिर हम थोड़े आगे बढ़ेंगे इन पर।
तो पहला आता है इसमें कि implement use for felling of tree are. पेड़ को काटने के लिए कौन कौन से इम्प्लीमेंट यूज करते हैं हम, तो हम कुल्हाड़ी भी करते हैं, आरी भी करते हैं, यानी कि हम यहाँ पर आंसर लगाएंगे बोथ। दूसरा, handle, handle of European and American axes are, जो अमेरिकन और यूरोपियन कुल्हाड़ियाँ हैं उनके जो हैंडल हैं वो कैसे होते हैं, वो ओवल शेप होते हैं या इलिप्टिकल होते हैं। तो यहाँ पर ओवल शेप का आंसर आपको मिल जाएगा उसका कि ओवल शेप में होते हैं। अब आप इसे देख लेना, इलिप्टिकल इस टाइप का हो गया, और इनमें एक बार कंफर्म कर लेना, एक बार चेक कर देना कि इनमें एक्चुअल में है क्या, क्योंकि मुझे जहाँ तक पढ़ा, पढ़ा है शायद ओवल शेप है वो, इलिप्टिकल में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। नेक्स्ट है band saw in a saw mill has. Band मतलब एक पूरा बैंड है उसका, जो सॉ मिल में जो बैंड सॉ यूज की जाती है उनका जो ब्लेड है वो कैसा होता है, बिल्कुल स्ट्रेट होता है। तो बिल्कुल मेजोरिटी केस में हम लोग इसे सर्कुलर यानी कि एंडलेस ब्लेड बोल सकते हैं, सर्कुलर भी बोल सकते हैं, पूरा सर्कल में घूमती है तो सर्कुलर ब्लेड भी बोल बन जाती है। लेकिन जो इसका आंसर है ऑफिशियल आंसर वो है एंडलेस ब्लेड। ये ऑफिशियल आंसर है। वैसे तो आप कंफ्यूजन हो सकते हैं, कंफ्यूजन क्या, जो इच्छा होगी वही लगाओगे, आप सर्कुलर ब्लेड भी लगा सकते हो, लेकिन वो सर्कल आपका हाफ सर्कल या फुल सर्कल है तो इसलिए वो पूरा सही से बैठता नहीं है जितना एंडलेस ब्लेड बैठ जाता है। और फिर वही है, आंसर आ गया है तो आप तो घूम पीट करके अपने आप को सेटिस्फाई कर लेंगे कि हाँ इसका आंसर एंडलेस ब्लेड ही होगा, भले ही पहले गलत हो रहा होता। The distance between two adjacent teeth of a saw is called, the angle between two adjacent teeth is called. आप उसके टर्मिनोलॉजी पढ़ोगे तो ये क्वेश्चन आराम से कर लोगे। अब यहाँ पर अपना क्या है, पेड़ों को जो फिलिंग वाला है टूल जो थे अपने वो देख लिए थे पहले पिलर में। अब अपना पहले पिलर का था कि आप पेड़ कब काटोगे, सीजन वाला इशू है। तो सीजन के मामले में देखा जाए तो अपने पास दो एरिया है, एक तो अपना पहाड़ीला एरिया है, हिमालय का एरिया है, दूसरा अपने पास ठंडे वाले एरिया है। इस पर ध्यान दें थोड़ा। देखो पहाड़ी एरिया के साथ दिक्कत क्या है कि अगर अपनी बारिश के टाइम पे चले जाओ तो बादल, अभी आजकल देखोगे न्यूज़ में हिमालय में कभी बादल फट गए, कभी उत्तराखंड में फट गए। तो बारिश के टाइम पे जो चार महीने हैं वो तो ख़तरनाक रहते हैं, तो कोई जाएगा नहीं बारिश के टाइम पे। बारिश जैसी ख़त्म हुई तो पहाड़ों में थोड़ी लेट ख़त्म होती है, जैसी ख़त्म हुई थोड़ा आपको एक फ्लैट पीरियड चाहिए, क्योंकि आप यहाँ से नीचे से प्लेन से स्टाफ को मूव करोगे, काम करोगे, निकालोगे, ये चीज़ों में दो तीन महीने पता ही नहीं पड़ते हैं।
आप हिमालय में बारिश ख़त्म थोड़ी लेट हुई, अक्टूबर नवंबर तक हुई, जैसे ही आप पहुँचे तब तक पता पड़ा वहाँ सर्दी पड़ना शुरू हो गई। एक आध महीने काम हुआ, आप लोग जम ही रहे थे, वो जैसे डायलॉग आता है कि दुकान बस जमाई जमा ही रहे थे कि तब तक ये बर्बाद करने के लिए आ गए। तो वहाँ पर तब तक नवंबर दिसंबर में बर्फ़बारी वगैरह शुरू हो जाती है। और फिर जो बर्फ़ जमी वो आपकी लगभग मार्च अप्रैल तक जा कर के कहीं नॉर्मल कंडीशन हो पाती, क्योंकि टेम्परेचर नीचे डाउन हो जाता है, मजदूर काम नहीं कर पाते हैं। तो पहाड़ी एरिया में हम लोग जो पेड़ों की कटाई का काम करते हैं वो जनरली अप्रैल यानी कि गर्मियों के सीज़न में करते हैं, अप्रैल मई जून तक, पंद्रह जून तक हम लोग आराम से करते हैं, पंद्रह बीस जून तक, ढाई तीन महीने का पीरियड यहाँ मिल जाता है अपन को। दूसरा, अगर प्लेन की बात की जाए, पेनिनसुलर रीजन की, अब यहाँ पेनिनसुलर के साथ क्या दिक्कत है, अगर आप यहाँ गर्मियों में चले जाओ कटाई करने, गर्मियों में क्या दिक्कत है, जंगल है, नदी नाले सूख जाते हैं। आप जब पेड़ कटाई करते हो तो आपको लकड़ी की ढुलाई के लिए बहुत सारे मजदूर भी चाहिए, बहुत सारे घोड़ा गाड़ी है, यही चलते हैं जंगल में। आपको कोई ट्रैक्टर ट्रक नहीं पहुँच जाएगा क्योंकि रिमोट एरिया होते हैं, उस एरिया में रोड नहीं होते हैं। तो ट्रैक्टर है, ट्रक है, मजदूर हैं, इनसे काम चलाना पड़ता है। अब इतने सारे लोग हैं, गर्मी में पसीना पड़ रहा है, कई बार तो हीट स्ट्रोक हो जाते हैं, तो दो चार उसमें निपट जाते हैं। फिर इन्हें पानी चाहिए, पानी कई बार नहीं मिल पाता है। तो अक्सर हम लोग प्लेन एरिया में गर्मियों को अवॉइड करते हैं। अपने लिए सबसे सही पीरियड है बरसात। फिर बरसात में तो जंगल में काम कर ही नहीं सकते हैं। तो जब अपने यहाँ बरसात थम जाए, यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर, सितंबर में ये ख़त्म हो जाता है मानसून, अक्टूबर से अपन शुरू करते हैं। अक्टूबर से लेके मार्च तक, यानी कि गर्मियों पूरी सर्दियाँ कर लेते हैं गर्मियों से शुरू शुरू। तो अक्टूबर से नवंबर का पीरियड जो है वो अपन पेनिनसुलर रीजन में कटाई के लिए काम करते हैं। अब बात आती है कि जब आप कटाई करो तो कैसे करो, यानी कि फिलिंग के रूल। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है, इस पर ध्यान देना है आपको। फिलिंग रूल इम्पोर्टेंट है अपने लिए, अगर आप रिटन एग्जाम दे रहे हो तब भी या ऑब्जेक्टिव के लिए भी। फिलिंग रूल का पर्पज क्या है? सीधा सा मतलब है कि अगर आपके सामने चार पेड़ लगे हैं तो आप ऐसी बचकानी हरकतें मत करो। आप उनमें जो मैक्सिमम जो टिम्बर है उसकी वैल्यू है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यूएबल टिम्बर को कलेक्ट कर सको, पहली बात, और नेचर को कम से कम डैमेज पहुँचे, की दो पर्पज है। तो फिलिंग रूल में क्या होगा, पहला रूल होगा कि पेड़ को जब आप काटोगे तो कोशिश करो जितने नीचे से काट पाओ उतने नीचे से काट लो, पहला रूल। दूसरा, जब तेज़ हवाएँ चल रही हों तब हम पेड़ों को नहीं काटेंगे। क्यों? क्योंकि हमें पेड़ों को एक फिक्स डायरेक्शन में ही गिराना होता है। अगर तेज़ हवा चल रही होगी तो पता नहीं वो किधर ही जाएगा, वो अपनी मर्जी से जाएगा। तो तेज़ हवा के टाइम पे हम पेड़ नहीं काटेंगे।
तीसरा रूल, ऐसे एरिया जहाँ पर अगर हम पेड़ काट दें और उन काट के हम उन्हें ना निकाल पाएँ तो काय को काट रहे हैं, काय को मेहनत बर्बाद कर रहे हो। जैसे मान लो मैं हिमालय में चला गया हूँ और ये कोई पहाड़ी थी, एक पेड़ यहाँ पर खड़ा था। अब मैं ओटपाई दिमाग लगाता हूँ और जा कर के इस पेड़ को यहाँ काट देता हूँ। अब काट के इस पेड़ को एक तो गिरना इधर खाई में चला गया तो कोई मतलब का नहीं है मेरा, और यहाँ से इधर लेके आना ट्रांसपोर्टेशन संभव नहीं है। इधर भी बहुत ही ज़्यादा रफ सरफेस है, टफ है, निकाल के ले आना संभव नहीं है। तो ऐसी एरिया जहाँ से आप पेड़ को काट के उसे एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, वहाँ के हम पेड़ों की कटाई नहीं करेंगे। और नेक्स्ट रूल, ये जो पहाड़ी एरिया है इनमें जब आप कटाई करेंगे तो पेड़ आपके कैसे लगेंगे? ये लगा है पेड़, जैसे दूसरा पेड़ है, ये तीसरा पेड़ है। तो पेड़ों की कटाई आप टॉप से नीचे की साइड करोगे। क्यों करेंगे अभी बताएँगे। आप पेड़ों की कटाई है वो ऊपर से नीचे की साइड करेंगे, नीचे से ऊपर नहीं। दूसरा, जब पेड़ आप काटेंगे तो इन्हें गिराएँगे इस डायरेक्शन में, पेड़ों को ऊपर की तरफ पटक देंगे। इससे क्या होगा कि जैसे पेड़ यहाँ सीधे खड़े हैं, आप खुद देखो कि अगर ये पेड़ है यहाँ से गिरेगा यहाँ तो ये कम ही गिरना पड़ेगा इसे, जबकि इधर से इधर गिरेगा तो इसे बहुत ज़्यादा गिरना पड़ेगा। तो डैमेज होने के चांस एक नंबर की कंडीशन में कम है, दो नंबर की कंडीशन में बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए हम पेड़ों को ऊपर की साइड गिराएंगे। अब हम ऊपर से नीचे की तरफ क्यों काटते हैं? क्योंकि एक बार आपने ये पेड़ काट करके इस एरिया को साफ कर दिया, अब जब आप नीचे के पेड़ काट के गिराओगे तो ये ऊपर की तरफ गिरेंगे तो इन्हें भी कम डैमेज होगा, और क्योंकि यहाँ के पेड़ हट चुके हैं तो यहाँ के पेड़ों को कोई डैमेज नहीं है, तो आप ऊपर से नीचे लेके जाओगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो नए पेड़ों को भी डैमेज नहीं होगा, जो वहाँ पर जब है ही नहीं तो किस बात का डैमेज। तो इसलिए आप कटिंग जो है वो ऊपर से नीचे की तरफ करोगे और पेड़ों को नीचे ये ऊपर की साइड गिराओगे। ये रहे अपने फिलिंग रूल। फिलिंग रूल के बाद हम देखेंगे कि आखिर पेड़ों को काटा कैसे जाए। अब काटने के अपने पास तीन तरीके हैं, जो अपनी किताबों में जो लिखा है वो यही तीन तरीके हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आजकल दुनिया में यही तीन डटे हैं, बहुत आ गए। लेकिन अपने लिए क्या है, एक बुक आती है Forest Utilization की, त्रिभुवन मेहता की, बस जो उसमें लिखा है वही सर्वसत्य है, वही अपने लिए गीता भागवत है।
Your phone's mobile data is turned off, so I can't help you with that at the moment.
क्योंकि क्योंकि डट जा भाई, क्योंकि जो भी क्वेश्चन आने हैं वो वहीं से आने वाले हैं। तो पहला तरीका है कि आप जो पेड़ काट रहे हो वो केवल कुल्हाड़ी से काट रहे हैं। जैसे कुल्हाड़ी से क्या काटा जाएगा कि आपने जैसे कोई पेड़ लगा हुआ है, आप इसे यहाँ पर एक नॉच बनाओगे।
और ये जो काटते समय जो नॉच बनाई जाती है, जिसे हम बोलते हैं फर्स्ट नॉच या फर्स्ट कट, इसमें कोशिश की जाती है कि जो पेड़ को आप काट रहे हो उसका कोई तो सेंटर होगा, ये वो सेंटर इस पहली नॉच से कट जाना चाहिए। ये फर्स्ट नॉच उस साइड में आप काटते हो जिस साइड पेड़ को गिराना हो आपको। इससे क्या है कि जो पेड़ का जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो कट चुका होता है यहाँ से। तो यूजुअली जो कम कमज़ोर पेड़ हैं उसमें हम लोग टू बाई थर्ड बोल देते हैं कि उसका टू बाई थर्ड वाला पार्ट है हम काट देंगे, दो तिहाई। और अगर जो बड़े पेड़ हैं उसमें दो तिहाई काटने से वो पेड़ गिरते नहीं हैं, क्योंकि बहुत हट्टे कट्टे पेड़ हैं, थोड़ा भी बच गया वो भी बहुत मजबूत होता है। तो इसलिए बड़े पेड़ों के केस में हम थ्री बाई फोर्थ वाला जो हिस्सा है वो फर्स्ट कट में काट देते हैं। अब इसके बाद क्या करेंगे, इस साइड से जनरली जो स्टेम टाइटनर है, जो रस्सी है, उससे बांध लिया जाता है, जिससे कंफर्म किया जा सके कि हम इधर ही गिराएंगे इसे। इसके बाद हम जाएंगे इसकी 180 डिग्री पे और दूसरी साइड से हम एक नॉच अगेन बनाएंगे। और ये जो दूसरी नॉच है वो पहली नॉच से लगभग 10 से 15 सेंटीमीटर ऊपर देख करके दूसरा नॉच काट देंगे। इससे क्या होगा, ये जो पेड़ है जैसे ही सेंटर ऑफ ग्रेविटी तो पहले ही कट चुका है, जैसे ही ये एक लूज हुआ ये सीधा धड़ाम से जाके इधर गिर पड़ेगा। अब ऐसा क्यों काटते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो फाइबर है, आपने यहाँ से ही लेके फाइबरों को काट दिया, यहाँ से लेके यहाँ काट दिया, तो यहाँ पर जो इनका जो एंड है, एंड के स्प्लिट होने के, फटने के चांसेस लगभग ख़त्म हो गए। इसलिए हम लोग यहाँ पर दो नॉच ऐसे बना रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर दो तिहाई काटते हैं या थ्री फोर्थ काटते हैं, इसको याद रखना है। दूसरा जो नॉच है वो उसकी जस्ट अपोजिट में होता है, इस पर क्वेश्चन आया है, वो कितना ऊपर होता है, 10 से 15 सेंटीमीटर अबव होता है, उस पर क्वेश्चन आया है। दूसरा है, अब इसमें एक और देखते हैं एक्स वाले में, तो इसमें क्या है कि आपका जब कटाई की है तो ये वाला जो पूरा हिस्सा लकड़ी का है वो लगभग बर्बाद हो जाता है, यानी कि लगभग आपका 15 सेंटीमीटर ऊपर काटा, कुछ ऊपर और गया होगा, तो लगभग आपका 30 सेंटीमीटर का जो एरिया है बेस का वो बर्बाद हो जाता है। और पेड़ों की सबसे कीमती लकड़ी यही बेस वाली होती है, तो आपने बहुत कीमती लकड़ी को बर्बाद कर दिया। तो उसका थोड़ा एडवांस तरीका है। एडवांस है कि आप एक काम करें, कुल्हाड़ी और आरी दोनों को यूज करें, सौ एंड एक्स। इसमें क्या करेंगे, जिस साइड में हमें पेड़ को गिराना है उस साइड हम एक नॉच काट देते हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरी साइड उससे लगभग ढाई सेंटीमीटर ऊपर हम दूसरा आरी से एक नॉच बनाते हैं। इसमें भी वही है, सेंटर तक तो नहीं जाएँगे लेकिन कुछ हद तक हम जाते हैं। और इसमें दूसरी साइड में क्या करते हैं हम लोग, आरी से काटना शुरू करते हैं और जैसे यहाँ वेज लगा है वैसा वेज लगाते रहते हैं जिससे आरी फंसे नहीं, और आरी से हम काटना शुरू कर देते हैं। इससे क्या होता है, जो वेस्टेज है टिम्बर का वो कम से कम ये वाला हिस्सा तो नहीं हुआ, ये थोड़ा ही हुआ। इधर स्टेम टाइटनर होता है उससे खींच करके पेड़ को गिरा देते हैं। तो एक्स और सौ से हो गया। आप इतने कंजूस हो कि आप चाहते हो कि ये इतना जो डैमेज है वो भी ना हो, तो आपके पास तीसरा तरीका ये है कि आप एक काम करिए, पेड़ को रस्सी से बांधिए, इधर को खींचते रहिए और यहाँ वेज लगा के आरी से काटते रहिए, ऐसे करके अंदर कटता रहेगा और हो जाएगा। तो तीसरा तरीका है केवल सौ से ओनली। तो अभी आपको एक क्वेश्चन कराया था कि पेड़ काटने के मेनली किस किस से करते हैं, तो उसमें एक ऑप्शन था एक्स का, दूसरा ऑप्शन था सौ का और तीसरा ऑप्शन बोथ का। जो हमने बोथ लगाया था वो आप यहाँ से समझ सकते हैं। आजकल वेस्टर्न कंट्रीज़ में हो गया मैकेनाइजेशन, तो वो इतनी बकैती काटते नहीं हैं। वो ऐसे जैसे जेसीबी जैसी मशीन लेके आते हैं और वो यहाँ इसमें ब्लेड लगी है, ये ब्लेड आपको बार बार दिख रही होगी, वो ब्लेड बिल्कुल ज़मीन में घुस के वहाँ नीचे से काट लेती है। तो किसी भी टाइप का डैमेज होने के चांसेस है ही नहीं। तो ये जो वे ऑफ फिलिंग है वो हो गए। आपसे पूछा जाए पेड़ों की कितनी है वे ऑफ फिलिंग, तो आपको तीन ही लगानी है। देखो भाई बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन आपकी जो बुक में दिया वही चलेगी, वही सर्वसत्य है, दुनिया में कुछ भी हो जाए। अपने जो पेड़ काटने के ये तीन तरीके हैं, इन तीनों ही केस में जनरली हम लोग बिल्कुल ज़मीन से लग के पेड़ों को नहीं काट पाते हैं, क्योंकि कुल्हाड़ी चलाओगे तो वो बिल्कुल ज़मीन पे नहीं कट पाता, कुछ ना कुछ आपको एक ऊंचाई लेनी पड़ती है तब पेड़ आप काट पाओगे। अदरवाइज़ क्या है, बिल्कुल ज़मीन से लेके संभाल संभाल के कुल्हाड़ी से काटोगे तो दिन में एक ही पेड़ कट पाएगा आपसे, तो मजदूरी से वो नहीं निकल पाता है। तो इसलिए कुछ ऊंचाई पे ही हम लोग पेड़ काटते हैं। हालांकि ये जो मैकेनाइजेशन है ये उतना नहीं छोड़ते हैं, लेकिन अपन से छूट ही जाता है। तो जनरली जो नीचे छूटता है इसे क्या बोलते हैं, इसे बोला जाता है stump, S T U M P. आपसे पूछा जाता है कि एक एवरेज जो स्टंप की हाइट है वो कितनी होनी चाहिए, तो वो होती है 10 से 15 सेंटीमीटर। ये स्टैंडर्ड है, मतलब अगर इससे ज़्यादा छूट रही है तो इसका मतलब आप टिम्बर का लॉस कर रहे हो। इतनी तक छूट रही तो हम उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी स्पीसीज हैं जहां इतना स्टंप छोड़ना भी अपने लिए लीथल हो जाता है। यानी कि सपोज स्टंप वैसे हम छोड़ते क्यों हैं, क्योंकि अगर स्टंप को हम निकालेंगे, वो जो पेड़ बचा हुआ हिस्सा अगर हम उसे निकालते हैं तो उसमें मान लो अपना निकालने की मजदूरी है वो आ रही है 2000 की, और वो लकड़ी जो निकलेगी उसकी मार्केट वैल्यू है पाँच सौ रुपये की, तो ये तो डेढ़ हज़ार रुपये और बर्बाद हुए। तो हम सभी पेड़ों की नहीं निकालते हैं, लेकिन कुछ पेड़ हैं जैसे कि चंदन है, खैर है, खैर है, चंदन है, अखरोट है, ये पेड़ ऐसी हैं जिनकी जो नीचे वाला हिस्सा उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा होती है, उससे ऑयल अपन जैसे कत्था निकाल लेते हैं या सैंडलवुड ऑयल निकालते हैं तो उसकी मार्केट वैल्यू बहुत ज़्यादा है। सपोज जो स्टम्प है अगर मार्केट वैल्यू इसकी हो पाँच हज़ार और मजदूरी है दो हज़ार निकालने की, तो अपन को प्रॉफिट तब भी तीन हज़ार का है। तो ऐसे केस में हम लोग ये स्टंप नहीं छोड़ते हैं, डिपार्टमेंट इसे भी निकाल लेता है। तो क्वेश्चन आता है कि हम लोग जो स्टंप फिलिंग है, फिलिंग बाय रूट, यानी कि जिसमें हम जड़ों को भी निकाल लेते हैं, फिलिंग बाय रूट किस किस के साथ किया जाता है, ये कौन सी स्पीसीज में हम फिलिंग बाय रूट करते हैं, तो उसमें आपको ऑप्शन जो आ चुके हैं अभी तक उसमें सैंडल वुड आ चुका है, सेंटेलम एल्बम, खैर अकेसिया कटेचू अभी तक पूछा जा चुका है और जुगलेंस रेजिया, तीनों ही पूछे जा चुके हैं और तीनों इसलिए यहाँ रखे गए। यहाँ पर अपना ये मुद्दा हो गया। अब आपने पेड़ को काट लिया, पेड़ आराम से ज़मीन पे चौड़ा होके पड़ा होगा, तो क्या होगा, पेड़ की जो ब्रांचेज हैं वो अभी तक होंगी या कुछ निपटा चुके होंगे। सामान्य तौर पे हम लोग करते ये हैं कि जब पेड़ को काटा जाता है, जैसे ये पेड़ है और इसकी जो ब्रांचेज निकली हुई है, तो हम लोग सबसे पहले इसकी ब्रांचेज को निपटा देते हैं। आपने अपने भी आसपास पेड़ कटते हुए देखे होंगे, तो सबसे पहले ब्रांचेज को काट दिया जाता है, क्योंकि अगर ब्रांचेज हैं और आपने सीधा सीधा पेड़ यहाँ से काट दिया तो ये पेड़ धड़ाम से जब गिरता है तो ब्रांचेज जो है वो एकदम फोर्स करती हैं और वो अपने मेन टिम्बर जो है उसे यहाँ से डैमेज कर देती हैं, इससे अपना मेन लॉग बर्बाद हो जाता है। तो 90 परसेंट केस में हम लोग ब्रांचेज को पहले काट लेते हैं, और अगर सपोज छोटी मोटी ब्रांचेज हमने पहले नहीं काटा तो फिर हम क्या करेंगे, जब पेड़ कट चुका है तो अपना जो लॉग है उसकी कटाई छटाई करेंगे, साइड की ब्रांचेज जो हैं उनको छाटेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक टाइप से हम उसे लॉग बना रहे हैं, अब एक लंबा सा लॉग बना रहे हैं। ये जो प्रोसेस है इसे लॉग बनाने की, इसे बोलते हैं लॉगिंग। इसमें हम क्या करते हैं, इसकी जो साइड की अगर ब्रांचेज वगैरह हैं उनको छाट छूट देंगे और एक सीधा सीधा लंबा सा लॉग बना लेंगे। एक काम हो गया। दूसरा नाम होता है बकिंग, क्योंकि जैसे सपोज ये पेड़ है 20 मीटर लंबा, अब ये 20 मीटर को आप मार्केट में कैसे पहुंचाओगे, संभव नहीं है। तो आपको अपने हिसाब से ही देखना पड़ेगा, क्योंकि ये कोई रोड के किनारे वाला एरिया नहीं है, ये ऐसी जगह में पेड़ खड़े होते हैं जहाँ से आपके मुश्किल से घोड़े गधे जो हैं वो मुश्किल से पहुँच पाते हैं, बैलगाड़ी तक नहीं पहुँच सकती, ट्रैक्टर ट्रक की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो यहाँ से इस लॉग को कैसे एक्सट्रैक्ट करोगे, तो इसे छोटे छोटे पीस में जो हमने बोला अपने तीन तीन मीटर के अपन बना लेते हैं।
तो उसे बोलते हैं बकिंग। अब ऐसे ऐसे याद कर सकते हो कि जब ये काटते हैं तो वो बक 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 आवाज़ आती है, आ रहा है जब मशीन चलती है तो थोड़ी एक चर चर की वो जो आवाज़ आती है बक की, वो उसे बोलते हैं बकिंग। तो आपको समझ में आया कि लॉगिंग क्या है। एक पेड़ की जो ब्रांचेज हैं, छोटी मोटी ब्रांचेज हैं, गांठ हैं, उन सबको साफ करके एक लंबा सा लॉग बना देना, वो है लॉगिंग। और उस लॉग को छोटे छोटे पीस में बांट लेना, वो है बकिंग। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो आ, किसी पेड़ को या किसी लॉग को छोटे छोटे पीस में बांटने का जो काम किया जाता है वो किसके अंडर किया जाता है, तो वो आएगा अपना बकिंग। दूसरा एक क्वेश्चन आता है कि पेड़ों या जो लॉग है उसकी स्टैंडर्ड जो लेंथ है या स्टैंडर्ड साइज है वो कितनी होती है। ऑप्शन इस टाइप के दे दिए जाते हैं, दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर, पाँच मीटर। अब स्टैंडर्ड क्या है तो याद भी नहीं रहता, कन्फ्यूजन भी हो जाता है। तो आप इसे ऐसे समझो कि ये होती है तीन मीटर। अगर तीन मीटर को बाय लार्ज अगर आप देखोगे तो ये बनती है अपनी दस फीट। अब आप अपने कमरे में जहाँ पर ये देख रहे हैं, आप अपने घर में देखिए, मेजोरिटी केस में सिटी में जो अपने कमरे हैं, जो अपनी छत है, उसकी ऊंचाई होती है दस फीट की। बिल्कुल उसी के हिसाब से लिए जाते हैं ये, क्योंकि पुराने ज़माने में, अब पुराने ज़माने में क्या अभी भी किया जाता है, बट हम लोग उतना कर नहीं पाते, फाइनेंशियल नहीं है। अदरवाइज़ ज़्यादातर जो हायर क्लास सोसाइटी है तो वो ये जो अपना टिम्बर है इसके पतले पतले फट्टे बनते हैं और वो दीवालों के चारों तरफ वो फट्टे लगा दिए जाते हैं। मतलब दीवालों पर पुताई का काम ना हो करके सीधी लकड़ी लगा दी जाती है। अब जब जैसे मेरे पास दो चार हज़ार है, मैं तो इतना नहीं लगा सकता, तो क्या करूँगा, पेपर ले आते हैं, वॉल पेपर है, उसे लगा देते हैं, वो पूरा वुडन शाइनिंग देगी। या फिर अगर आप सपोज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जब भी पहुँचेंगे तो A C F, D F O, I F S, I F S level पे या उससे ऊपर लेवल पे आपको जो बड़े ऑफिस मिलेंगे उनमें आपको वुडन वर्क मिल जाएगा, तो ये लकड़ी के ही वहाँ पर लग जाएंगे। तो वो सब के सब वही दस फीट वाला कॉन्सेप्ट चलता है। तो आपको स्टैंडर्ड जो है वो तीन मीटर का लॉग मिलेगा। यहाँ पर अपना काम हो गया है। नेक्स्ट पार्ट आ जाता है अपना कन्वर्जन का। लॉग मेकिंग हो गया, अब अपना इस पिलर में था कन्वर्जन। कन्वर्जन का क्या मुद्दा है, जैसे एक पेड़ है, आपने इसकी बकिंग कर ली थी, अब आप इसे ट्रक पर लेके जाओ। एक बात बताओ, यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट है भिंड, वहाँ से मैं लकड़ी को लेके आ रहा हूँ ग्वालियर।
वहाँ से मैं इस टाइप के लेके आऊँ, या सपोज मैं ग्वालियर से ट्रांसपोर्ट कर रहा हूँ इंदौर 500 किलोमीटर अराउंड, जो भी है 500 साढ़े पाँच सौ, मैं ग्वालियर से इंदौर इस टिम्बर को ट्रांसपोर्ट कर रहा हूँ। अब जब इंदौर में से आरा मशीन से काटा जाएगा तो जो अपने फट्टे बनाने होते हैं इस टाइप के, वो कितने बनेंगे, कम ही बनेंगे। इसमें बहुत सारी लकड़ी जो है वो तो बर्बाद होने वाली है, वेस्टेज होने वाली है। तो यहाँ से जो लेके गए, यू जितना टिम्बर लेके गए वहाँ पर अगर तीस परसेंट बर्बाद हो गया तो सत्तर परसेंट को यहाँ से वहाँ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट थोड़ा हैवी हो गया, साइज भी सही नहीं आता रखने में और कॉस्ट भी पर यूनिट जो कॉस्ट है वो बढ़ जाती है। तो क्या करते हैं, कई बार जंगल में ही उसे कन्वर्ट कर लेते हैं स्पेसिफिक साइज शेप में, जिससे ट्रांसपोर्टेशन आसान हो जाए, रखना आसान हो जाए और जो यूनिट कॉस्ट है ट्रांसपोर्टेशन की वो कम हो, जिससे वहाँ फाइनल कन्वर्जन में वेस्टेज कम निकले। तो ये प्रोसेस रही अपनी कन्वर्जन। क्यों करते हैं वो आपको समझ में आ गया। यहाँ पर आके अपना जो फर्स्ट पिलर है फिलिंग से रिलेटेड वाला, अपना फिलिंग एंड कन्वर्जन, वो कंप्लीट हो गया इस वीडियो का। अब कुछ रिलेटेड टर्म हैं उन्हें देख लेते हैं, उनसे संबंधित जो क्वेश्चन है वो आ जाते हैं। जैसे एक टर्म आता है कि पोल क्या है। कई बार क्वेश्चन आ चुका है <clears throat> कि प्लांक क्या है। आपने प्लांक का नियम सुना होगा, तो ये प्लांक होता क्या है। या बीम सुनी होगी, बीम क्या है, घरों में बीम होता है, अपन जो आजकल पक्के मकान बनाते हैं तो पिलर वाले बनाते हैं जो, तो उसमें बोलते हैं कि बीम डली हुई है। तो आखिर ये बीम का सेंस है क्या? तो पहले तो देख लेते हैं पोल क्या है। पोल का मतलब जैसे ये जो लॉग है, पतले हैं लेकिन लंबे लंबे जो फट्टे से हैं, उन्हें बोलते हैं पोल। जब आपके घरों में जो अपने ऊपर की छत लगती है तो जो आते हैं डालने, वो ऐसे बहुत सारे पोल लेके आते हैं, बम्बी लगा देते हैं। तो ये हो गया अपने पोल। डिफरेंट लेंथ के हो सकते हैं, लेकिन ये राउंड राउंडेड होंगे और लंबे सीधे जाएंगे। दूसरा आता है बीम टर्म। बीम हमारे घरों में, गांव में यूज़ होती थी। बीम का मतलब क्या है कि आप स्क्वायर, ये जो है जनरली स्क्वायर होते थे और इनकी जो ये वाली और ये है, ये किसी भी डायमेंशन में हो सकता है, ये स्क्वायर हो या रेक्टेंगुलर हो, लेकिन किसी भी केस में इनका कोई भी मोटाई 15 सेंटीमीटर से नीचे नहीं होती थी, not less than 15 centimetre. Purpose क्या होता था कि ये घर में एक साइड से दूसरी साइड लेके आते थे, जिससे इनके ऊपर आप लकड़ी के ऐसे फट्टे डाल के आप टाड़ जो बनाते थे, दो मंजिला एक टाइप से बना दिया आपने घर को, आपने दो मंजिला बनाया कच्चे घरों को, तो वहाँ बीम की ज़रूरत पड़ती थी। बीम के साथ सीधी सी बात है, आपको इनकी लेंथ जो है वो कम से कम चार मीटर हो, चार मीटर से ज़्यादा ही होते हैं, और पंद्रह सेंटीमीटर क्रॉस सेक्शन उससे नीचे होना नहीं चाहिए।
तो बीम आपको समझ में आ गई कि बीम क्या होती है। दूसरा है स्कैंटलिंग। ये है स्कैंटलिंग। ये केस वो है कि अगर इनका क्रॉस सेक्शन बीम से कम है, यानी कि 15 सेंटीमीटर से कम आ जाता है, तो हम उसे बोल देते हैं स्कैंटलिंग। जैसे अपनी जो ब्रिक्स होती है, ईंट होती है, तो साजी है तो हम उसे बोलते हैं ईंट, अगर आधी है तो हम बोल देते हैं पौना। तो वैसे ही है यहाँ पर बीम है मैन, अगर वो छोटी है, पतली है 15 सेंटीमीटर से नीचे, तो हम उसे बोलते हैं स्कैंटलिंग। और एक होता है फट्टा। ये जो फट्टा है ये ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेंटीमीटर का ही होता है मोटाई में, इससे ज़्यादा नहीं होता है। Slab up to a maximum of five centimetre, पाँच सेंटीमीटर ज़्यादा से ज़्यादा, अदरवाइज उससे पतला हो। तो ये जो फट्टा होता है इसको हम बोलते हैं प्लांक। ये फट्टा तो आपको हर जगह मिल जाएगा, तखत होते हैं घर पे तो प्लांक के ही बने होते हैं। तो आप ये समझ लो प्लांक का नियम मतलब तखत का नियम। इस टाइप से आपको तखत से फट्टा जुड़ जाएगा और फट्टे से प्लांक जुड़ जाएगा। तो जब भी आप अपने बेड पे बैठो या इस टाइप का जहाँ भी देखो तो आप याद रखना, उसे बोलना है प्लांक का नियम। या आपका जो गेट है, दरवाज़ा है, उसे खोलोगे तो बोलोगे खुल भाई बेटा प्लांक, तो ये प्लांक कुछ दिनों में याद हो जाएगा आपको। तो ऐसे अपने पोल, बीम, स्कैंटलिंग, प्लांक ये टर्म है। एक इशू और है अपने पास, वो है पुराने ज़माने में जो अपने रेलवे ट्रैक होते थे उनके नीचे जो स्लीपर होते थे वो लकड़ी के यूज किए जाते थे। तो वहाँ पर अपनी जो अलग अलग टाइप की रेलवे थे, broad gauge, metre gauge, narrow gauge, light narrow gauge, इनके हिसाब से यहाँ जो स्टैंडर्ड साइज स्लीपर के साइज हुआ करते थे सेंटीमीटर में और फुट में। ये अपने काम के नहीं है, यहाँ देने का पर्पज़ है इन्हें पढ़ना नहीं है। बता इसलिए दिया, कभी हो सकता है आप कोई ऑब्जेक्टिव बुक करो, ऑब्वियसली आप में से काफ़ी लोग होंगे जो उथप्पा या कोई अदर ऑब्जेक्टिव बुक सॉल्व कर रहे हो और उस टाइम में इस टाइप के कोई क्वेश्चन मिल जाए। ये अपने लेवल के एग्जाम में कोई मतलब के नहीं है, तो इन्हें छोड़ देना है। नेक्स्ट एक चलते चलते एक पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद फिर अपन लोग क्वेश्चन देखेंगे इस, इस पिलर के। पॉइंट है कि रिड्यूस इम्पैक्ट लॉगिंग क्या होती है। ये आजकल बहुत टर्म यूज किया जा रहा है Forestry के फील्ड में। देखो पहले की जो लॉगिंग है अपनी, उसमें क्या किया जाता था, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से मजदूर गए, जो भी पाँच दस गए, उनने एरिया देखा और उनने एक साइड से काटना शुरू कर दिया, उस एरिया को साफ कर दिया, पेड़ सभी काट डाले। अब इसका दिक्कत क्या हुई कि उस एरिया में तुमने जो वाटर ड्रेनेज था, पेड़ हटा दिए, जो भी बरसात हुई एकदम रन ऑफ बढ़ गया। उस एरिया में जब तक आप नई क्रॉप लगाओगे तब तक पता पड़ा कि वो एरिया में इरोजन इतना ज़्यादा हुआ है कि वो एरिया बर्बाद हो गया।
दूसरा, वहाँ पूरा इकोसिस्टम चल रहा था, किसी एरिया से तुमने हज़ार पेड़ गायब कर दिए एकदम, टीक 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 पूरा टीक ही निकाल दिया, तो ऐसे इंसेक्ट जिनकी लाइफ साइकिल टीक पर डिपेंड थी वो तो बर्बाद हो गए। तो रिड्यूस इम्पैक्ट लॉगिंग का मतलब है कि पेड़ों की जो लॉगिंग यानी कि कटाई कर जो कर रहे हो उसका लोकल इकोसिस्टम पे कैसे इम्पैक्ट को कम किया जा सके। तो ये एक पूरा सिस्टमेटिक एक तरीका है। इसमें करते क्या है कि आप जब किसी एरिया में हम कटाई का काम करने जाने वाले होते हैं तो सबसे पहले उस एरिया की इकोसिस्टम को समझते हैं, उसकी लोकल इकोलॉजी को समझते हैं, उसकी हाइड्रोलॉजी को समझते हैं, और फिर अपन कुछ ऐसे पैरामीटर बनाते हैं और देखते हैं कि हम कौन-कौन सी मशीन से हम हार्वेस्टिंग करेंगे, यहाँ से टिम्बर कैसे ट्रांसपोर्ट करेंगे। और ये सब मैकेनिज्म का पर्पज़ है कि यहाँ कम से कम नॉइज पॉल्यूशन हो, कम से कम जो स्पिल ओवर इफेक्ट है, कम से कम जो साइड वाली वेजिटेशन को जो डैमेज है वो कम से कम हो। इवन जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ हैं तो वो जंगल से टिम्बर एक्सट्रैक्ट करने के लिए चॉपर यूज कर लेती हैं, हेलीकॉप्टर यूज करती हैं वो, जिससे ट्रांसपोर्टेशन से जो डैमेज होने वाला है इकोसिस्टम को, ट्रैक्टर ट्रॉली जो भी जाएंगे वो ना हो। तो ये सारी चीज़ें रिड्यूस इम्पैक्ट लॉगिंग में आ जाती हैं। और इसमें एक बार जब हम कहीं से पेड़ काट लेते हैं तो उस एरिया को फिर वापस ट्रीट करते हैं, वहाँ के ड्रेनेज पैटर्न को वापस मेंटेन करते हैं, जिससे ये रन ऑफ वाली चीज़ें जो हैं वो उनका जो प्रभाव पड़ने वाला था एरिया की इकोसिस्टम पर वो कम से कम हो। तो ये रिड्यूस इम्पैक्ट लॉगिंग में है और अक्सर ये आजकल न्यूज़ में चलता है, तो इसलिए यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ज़्यादा कोई मतलब इसका है नहीं। अब देखते हैं अपने क्वेश्चन इस पिलर से रिलेटेड। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, the most suitable season for felling in, पेड़ काटने के लिए सबसे ज़्यादा सुटेबल सीजन कौन सा है? तो अगर पहाड़ी एरिया की बात की जाए तो वहाँ पर गर्मियाँ हैं, लेकिन अगर अपनी बात की जाए, मेजोरिटी जो देश की बात की जाए तो हमारे लिए सर्दियाँ हैं, तो स्प्रिंग समर तो अपने लिए है विंटर वाला सीजन नॉर्थ इंडिया के लिए। तो most suitable season for felling is, तो अपन इसका आंसर लगा के आएंगे विंटर। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर जो देश का हिस्सा है वो इसी के अंडर कवर हो जाता है। पहाड़ी एरिया में हम गर्मी में करेंगे। Felling in hills is generally carried out, पहाड़ी एरिया में जो पेड़ों की कटाई है वो कब करते हैं? वो करते हैं हम लोग गर्मियों के, बॉटम ऑफ हिल साइड, अच्छा गर्मियों के टाइम पे करेंगे। इन्होंने पूछा कि पेड़ जो पहाड़ी उसके बॉटम से करेंगे, मिड से करेंगे या टॉप करेंगे, तो हमने अपने यही डिस्कस किया था कि अपन टॉप से बॉटम की तरफ चलेंगे। तो felling in hills is generally carried out at top of hills.
ठीक है, वहाँ से करेंगे फिर बाद में बढ़ते हैं इधर को। सबसे पहले टॉप पे करते हैं, तो इसलिए आंसर वो सी है। ये इनका ऑफिशियल आंसर की भी है और ये अभी इसी साल हुआ है पेपर, दिसंबर के आसपास हुआ है, पिछले साल उन्नीस में, बीस में हुआ है ये पेपर, नवंबर दिसंबर के आसपास। Width of a undercut shall be, जो पेड़ है उसके नीचे जो नीचे काटा जा रहा है अंडरकट है, उसकी कितनी विड्थ होना, वो कितना होना चाहिए। तो वहाँ पर देखा था कि अगर बड़ा पेड़ है, जनरली अपन टू थर्ड काटते हैं, लेकिन अगर मोटा पेड़ है तो हम उसे थ्री फोर्थ तक काट देते हैं मोटे पेड़ में, अदरवाइज नॉर्मल केस में हम टू दो तिहाई तक हम काट देते हैं। तो width of a undercut shall be one third of tree diameter. अरे ट्री के डायमीटर का वन थर्ड काटने से कोई फ़ायदा ही नहीं है, इसमें इसका जो सेंटर है वो सबसे पहले तो वही काटना है। वन थर्ड का मतलब तैंतीस परसेंट कटाई करेंगे तो ये जाएगा नहीं, तो मतलब नहीं है। Two third of tree diameter चल जाएगा, one fourth of tree diameter, तो वन फोर्थ का मतलब क्या है, पच्चीस परसेंट काटना तो मतलब नहीं है, half of the tree diameter कोई मतलब नहीं निकलता। तो अपना आंसर आएगा two third of tree diameter. Next question है एम एफ पी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। देखो जन जंगल से जो भी रिसोर्सेज हम लोग कलेक्ट कर रहे हैं उनको हम दो टोकरियों में बांटते हैं या दो कैटेगरी में बांटते हैं। एक बोलते हैं मेजर फॉरेस्ट प्रोडक्ट, वो प्रोडक्ट जिनकी कॉमर्शियल वैल्यू बहुत ज़्यादा है, जैसे कि टिम्बर। दूसरा आ जाता है इसमें बम्बू, उसकी भी कॉमर्शियल वैल्यू है। ये टिम्बर है, बम्बू है, ये सब के सब आते हैं मेजर में। इसके अलावा वो चीज़ें जिनकी वैल्यू कम है इन्हें बोलते हैं माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट। ये मेजर वाले को फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सीधा सीधा रेगुलेट करता है, तो ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास आ गया। माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट है, इसमें आदिवासी जो हैं या ट्राइबल्स हैं या जो आम जन है, पब्लिक है, उसकी हिस्सेदारी हो जाती है। जैसे आप तेंदू पत्ता कलेक्ट करते हैं तो वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट नहीं करता, आम लोग करते हैं, तो वो है माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट। छत्तीसगढ़ में इनकी थोड़ी कैटेगरीज अलग कर देते हैं, वो नेशनल और इस टाइप की कैटेगरी आ जाती हैं, वो तो कोई मतलब की नहीं है अपने, अपन मेजर और माइनर में ही टिकेंगे। नेक्स्ट आता है मो, मोस्ट ऑफ ग्लोबल इंडस्ट्रियल जो टिम्बर है वो किससे आता है। यहाँ पर जस्ट डालने का पर्पज़ है कि ये जो लॉगिंग ऑपरेशन है, आप अगर इसे देखोगे दुनिया में सबसे ज़्यादा लॉगिंग है, या लॉगिंग जो है पेड़ों की वो एक पूरी इंडस्ट्री है। आप लोगों ने अगर वर्ल्ड जो जियोग्राफी वाला पार्ट होता है अपनी एन सी ई आर टी पुरानी वाली में दिया है उसे पढ़ा हो, तो लंबर जो है, एक आता है लंबर इकोनॉमी, ये लंबर जैक कौन है? तो कनाडा में क्या है कि एक बिजनेस चलता है पूरा पूरा। जो फार्मर है वो उनका जब खेतीबाड़ी का काम आता है तब वो अपने खेतों में काम करते हैं, और जब सर्दियों का टाइम आ जाता है, जब उनकी यानी कि एक ऐसा सीज़न आ जाता है जब उनकी खेतीबाड़ी का काम नहीं हो रहा होता है, तो कुल्हाड़ी लगा उठाते हैं और जो टिम्बर कटाई के काम है, जो कॉनिफर्स वाला एरिया है ऊपर का पोलर रीजन का, वहाँ पर पेड़ काटने चले जाते हैं। तो वो जो पेड़ काटने का उनका वो बिजनेस, उसे लम्बरिंग के नाम से बोलते हैं। और ये जो कॉनिफर्स हैं ग्लोबल लेवल पे जितना भी आज के टाइम पे जो पेपर बन रहा है, ये जितना भी फाइबर एक्सट्रैक्शन किया जा रहा है, उसका मेजोरिटी हिस्सा आज के टाइम पे हम लोग कॉनिफर्स से कलेक्ट कर रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि कॉनिफर्स के साथ क्या है कि जो कॉनिफर्स वाला एरिया है वहाँ पर या तो पाइन होगा तो पूरा पूरा पाइन है, चीड़ पाइन है तो पूरा पूरा चीड़ पाइन है, ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो ही स्पीसीज होंगी, तो वहाँ कुछ ही स्पीसीज डोमिनेंट होते हैं। तो जब आप काटते हो तो आपको लगभग एक टाइप के, एक ही शेप के, एक ही साइज के टिम्बर मिल जाते हैं और एक ही स्पीसीज के मिलते हैं। एक तो ये मुद्दा है। जबकि अगर अपन यहाँ एमपी के जंगल काटोगे, एक हेक्टर को काटोगे तो पता पड़ेगा दो टिक के हैं, चार साल के हैं, पांच बबूल के हैं, दो नीम के हैं, तो यहाँ मिक्सर डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, जैसा कोल्ड वाले में नहीं होता है। दूसरा यह है कि कॉनिफर्स में लिग्निन वगैरह का जो डिपोजिशन है वो कम होता है, ये ना के बराबर है ही नहीं। तो उसको जब हम पल्पिंग करते हैं, यानी कि जब उससे हम पेपर वगैरह बनाते हैं, तो उसमें केमिकल वेस्टेज नहीं जाता है। जबकि अगर अपन बबूल है, इससे अगर पेपर बनाएं तो पता पड़ेगा कि पेपर बना दो हज़ार रुपये का और उसमें लिग्निन निकालने में पाँच हज़ार का केमिकल चला गया। तो हम जो ट्रॉपिकल पेड़ हैं उनसे इस टाइप की चीज़ें नहीं करते, तो इसलिए वो मेजोरिटी काम जो है वो उन पर शिफ्ट हो गया है कॉनिफर्स पे। तो ये बेसिक दो रीज़न है, और भी हो सकते हैं बट इतना अपने लिए काफ़ी है। तो यहाँ तक जा कर के हमने ये कर लिया। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, cutting of log in small pieces is called. मैंने बोला था छोटे छोटे पीस में काटते हैं तो उसे अपन क्या बोलते हैं, बकिंग। ये स्किडिंग जो है वो आगे आ जाएगा अपने में, जो लॉग है उसे खिसकाना, पकड़ के स्लाइडिंग करना, तो वहाँ पर स्किडिंग टर्म यूज किया जाता है। यहाँ पर अभी तक हम लोग क्या कर चुके हैं इस पिलर के अंदर, हमने सीखा कि पेड़ जो हैं उन्हें कैसे काटना है, काटने के रूल, काटने के जो हथियार हैं उन्हें काट के जो पेड़ है उसको लॉग बना लिया, बकिंग कर लिया, इतना काम हो गया अपना। अब अपन सेकंड पिलर में देखेंगे कि काट तो हमने लिया, अब इसका हम ट्रांसपोर्टेशन कैसे करें, वहाँ से जहाँ हमें लेके जाना वहाँ कैसे लेके जाएं। तो ट्रांसपोर्टेशन की फिर हम वही है कि ट्रांसपोर्टेशन को भी हम डिवाइड करेंगे।
पहला जो डिवीज़न हो सकता है वो है कि आप कितनी दूरी तक लेके जा रहे हो। जैसे जनरली अगर आप जंगल एरिया में जाओ तो आपके पास ये एक जंगल का एरिया है, यहाँ पर एक एरिया ऐसा होता है जैसे कटाई का काम चल रहा है, वो यहाँ पर एक एरिया में चल रहा है, यहाँ के में चल रहा है, यहाँ के में चल रहा है। तो क्या करते हैं कि गधे वाले लगे हैं, वो यहाँ से यहाँ तक ढो ढो के लेके आएँगे, ये इधर ढो ढो के लेके आएँगे, ये इधर लेके आए, तो पूरा जो टिम्बर है वो यहाँ इकट्ठा कर दिया जाता है। यहाँ से फिर ट्रक भरेंगे ये और फिर लेके आएँगे मैन इधर जो डिपो बना होगा वहाँ पर, जो टिम्बर की जो है डिपो। तो यहाँ पर एक जगह बना दी जाती है इकट्ठी करने के लिए, जिसे बोला जाता है फॉरेस्ट डिपॉट, यानी कि एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप इधर उधर से जो टिम्बर कलेक्ट कर रहा है उसे इकट्ठा कर रहे हो। तो ये एक तो छोटा सा ट्रांसपोर्टेशन हो गया, इसे आप बोल सकते हैं माइनर ट्रांसपोर्टेशन। फिर आप जंगल से बाहर सिटी के आसपास या कहीं बीच के रीजन में या किसी टाउन में भेज रहे हो या मैन फॉरेस्ट डिपो को लकड़ी भेज रहे हो, तो ये जो है इसे बोल सकते हैं हम लोग मेजर ट्रांसपोर्टेशन। तो इस टाइप से जो ट्रांसपोर्टेशन है टिम्बर का, हम उसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, माइनर या इसे बोल देते हैं ऑफ रोड, माइनर या ऑफ रोड। दूसरा है मेजर, जो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए करते हैं। तो एक तो हम डिस्टेंस के हिसाब से ट्रांसपोर्टेशन को डिवाइड कर लेते हैं। दूसरा जो मेथड है ट्रांसपोर्टेशन का, वो हम ये देखेंगे कि ट्रांसपोर्टेशन हो किस पे रहा है, ज़मीन पे हो रहा है, पानी के थ्रू है या हवा के थ्रू है। अब स्पेस में नहीं जाना, इतने में अपना काम हो जाता है। लैंड के थ्रू है, वाटर के थ्रू ये एयर उसके थ्रू है। तो ये तीन ट्रांसपोर्टेशन के उनकी मीडियम के आधार पर हम कर लेते हैं। अब इन्हें हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं अपने। जैसे पहला देख लिया हमने लैंड ट्रांसपोर्टेशन। इसमें क्या होगा, जैसे आपने टिम्बर जो है आपका जो फॉरेस्ट डिपो था वहाँ से आप दूसरे बड़े एरिया के लिए लेके जा रहे हैं, जो बड़े डिपो हैं उनके लिए लेके जा रहे हो, तो आप एक काम कर सकते हैं कि पास में है तो बैलगाड़ी में रख दो, पुराने ज़माने में हम रखते थे, या एलिफेंट है उन पर रख दिया, आजकल हम लोग ट्रक में रख देते हैं, ठीक है, या दो लोग लग गए वही स्लाइड करके लेके गए। तो ये बहुत सारे हो सकते हैं, चाहे मेजर ट्रांसपोर्ट हो या माइनर ट्रांसपोर्ट हो, दोनों ही लैंड बेस्ड हो सकते हैं। बस टर्म पढ़ लेना, इसमें ज़्यादा और कोई अपने लिए मतलब की चीज़ ज़्यादा होती नहीं है। दूसरा ट्रांसपोर्टेशन है वाटर बेस्ड, यहाँ पर हम पानी को एज ए ट्रांसपोर्टिंग मीडियम की तरह यूज करते हैं। तो हम ये कहाँ कर सकते हैं? अक्सर जो फॉरेस्ट के एरिया होते हैं वहाँ पर लैंड ट्रांसपोर्टेशन एक तो पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि जैसे मान लो मैं कान्हा नेशनल पार्क में हूँ, ये कान्हा नेशनल पार्क का एरिया है। मैं जो कच्चे रोड होते हैं जिन्हें फॉरेस्ट रोड बोलते हैं, वो सपोज यहाँ तक ही है। यहाँ जंगल में घुस के मैं चार किलोमीटर पैदल गया, जहाँ मैं ही पहुँचना, मेरा ही पहुँचना मुश्किल हो जाता है, वहाँ से कोई एक पेड़ को काट के मैं यहाँ तक लेके आऊँ तो मुश्किल हो जाता है। उसके कंपेयर में, क्योंकि मुश्किल है तो मतलब वो कीमती पड़ जाता, बहुत सारी पैसा बर्बाद होता है। उसके कंपेयर में अक्सर ऐसे एरिया में जैसे नदी वगैरह मिल गई हमें, तो हम क्या करेंगे, सीधा काट के इस नदी में डाल दिया और वो आराम से ट्रांसपोर्ट होके पानी पानी के थ्रू इस एरिया से बाहर निकल गया, बाद में हम कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये वाटर जो ट्रांसपोर्टेशन है, जो फॉरेस्ट एरिया है, जो रिमोट लोकेशन है, वहाँ से अपन को आसान जाता है। या जैसे पहाड़ी एरिया है जहाँ वाटर इतना है, वेस्टर्न घाट है, हिमालय वाला रीजन है, वहाँ पर जहाँ अपने पास नदी नाले के सिस्टम है अच्छे हैं, जहाँ वो ढो के ले जा सकती है, तो वहाँ पर हम वाटर ट्रांसपोर्टेशन यूज कर लेते हैं। अब वाटर ट्रांसपोर्टेशन के भी टाइप होंगे, क्योंकि वो सीधी सी बात है, आपके पास पानी कितना है उसके हिसाब से इनके टाइप बन जाते हैं। आपके पास बहुत ज़्यादा पानी है, कम पानी है या बहुत कम पानी है। बहुत कम है तो हम वहाँ पर वेट स्लाइड करते हैं, मीडियम लेवल का है तो हम वहाँ फ्लोटिंग कर लेते हैं, और बहुत ज़्यादा है जैसे बहुत बड़ी नदी है तो वहाँ पर हम राफ्टिंग और बूम जैसी चीज़ें करते हैं। ये जनरली कनाडा में बहुत देखने को मिल जाती है हमें। पहले देखते हैं हम फ्लोटिंग में क्या करते हैं। फ्लोटिंग में जैसे उसके दो सब टाइप भी हैं, जैसे कि एक होता है रिवर फ्लोटिंग या फ्री फ्लोटिंग और दूसरा होता है टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग। खासकर हम लोग ऐसे उन लॉग के लिए करते हैं जो पानी में तैर जाएं और पानी में डालने पर ये लकड़ी ख़राब ना होती हो, जैसे कि कॉनिफर्स हैं, उनमें कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं पानी की। तो वहाँ पर हम जब कॉनिफर्स को ऐसे घने जंगलों से लेके आते हैं तो हम लोग फ्लोटिंग कर लेते हैं। अब जैसे अगर कहीं नदी है तो इसने क्या किया, एक बड़ा सा लॉग लिया, उस पर चढ़ गया और लॉग को पानी के साथ बहा करके लेके जा रहा है। तो इसलिए क्योंकि ये फ्री है, आराम से उस पर बैठ के घोड़ा गाड़ी खेलता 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 गुनगुनाता चला जाएगा, इसलिए इसे बोलते हैं फ्री फ्लोटिंग, या इसी को बोलते हैं रिवर फ्लोटिंग, या इसे बोल सकते हैं कि एक टाइप से स्विमिंग कर रहा है, स्वीपिंग बोलते हैं इसे, स्वीपर स्वीपिंग, ये समझ लो तैरता हुआ जा रहा है।
फ्री है, रिवर में है, स्वीपिंग करता जा रहा है, ये एक फ्लोटिंग हो गया। दूसरा होता है कि कई बार ये इतना पानी ना हो आपके पास, कोई नदी में सिंगल इंगल ना मिल रहा हो, तो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं उसमें क्या करते हैं कि ऐसी एक अगर ऊपर कहीं पानी का झरना है, रिसोर्सेज था और उससे पानी सीधा सीधा ऐसा जा रहा था, ये लोग क्या करेंगे, उसका ऐसा एक ढाल सा बना लेंगे, एक टनल सी बना ली और उस टनल में ऊपर पेड़ जो है वो काट काट के उस टनल में डालते जाएँगे और ये जो पानी बह के आ रहा है उस पानी के थ्रू ये अपने टिम्बर को यहाँ जंगल से बाहर निकाल लेंगे। तो एक सस्ता हो गया। तो इसे बोलते हैं टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग। जैसे टेलीस्कोप होती है यानी कि ट्यूब होती है, तो वैसे इनने एक ट्यूब बना दी, तो इसे बोलते हैं टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग। और दूसरा है स्वीपिंग या रिवर फ्लोटिंग या फ्री फ्लोटिंग। तो ये फ्लोटिंग के ये टाइप रहे, दो टाइप हैं फ्लोटिंग के। फ्लोटिंग में आप क्या देखोगे कि यहाँ जो टिम्बर है वो हर टिम्बर अपने आप में फ्री है, मुफ्त है, आराम से जा रहा है। दूसरा जो टाइप है, ये जो राफ्टिंग है, इसमें क्या होता है, हम लोग जब बड़े लेवल पे करना होता है तो टिम्बरों को बाँध लेते हैं, क्योंकि जब फ्लोटिंग करते हैं तो क्या है कि बड़े एरिया में अगर लंबी दूरी तक जाना है तो कोई इधर रह गया, कोई उधर रह गया, कई बार किनारे लग जाते हैं, गाँव के लोग चोरी कर ली या नदी से निकाल लिया तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को चूना लग जाता है। तो वहाँ क्या करते हैं हम लोग बड़ी बड़ी राफ्ट बनाते हैं। जैसे ये आपको राफ्ट दिख रही है, राफ्ट ऐसी जगह काम अच्छी करती है जहाँ प्लेन एरिया हो। इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जो अपने छोटे छोटे जो बम्बू या जो भी आपके पास लॉग है उसका एक बंडल बनाता है। जैसे यहाँ पर एक बंडल बनाया, फिर ये जो इतने बंडल थे अपने पास छोटे छोटे, ऐसे बंडलों को एक दूसरे से जोड़ के जोड़ के, जैसे ये एक कुर्सी है, एक सीट है, एक सीट पे यहाँ पर चार लोग बैठे हैं, दस बंडल बैठे हैं, दस लोग बैठे हैं। फिर ऐसी सभी सीटों को जोड़ करके इन्हें आपस में वायर से बाँध बाँध के हम लोग एक बनाते हैं सेक्शन, एक बना रेल का डिब्बा, इसे बोलते हैं सेक्शन। ये छोटा पार्ट है, इसे बोलते हैं बंडल। बंडल उससे बड़ा होता है सेक्शन। फिर क्या किया जाएगा, एक सेक्शन को दूसरे से, दूसरे को तीसरे से, तीसरे से चौथे से, ऐसा बना के बना दिया जाता है राफ्ट। आपको क्या समझना है, सबसे छोटी होती है बंडल, उससे बड़ा होता है सेक्शन और उससे बड़ी होती है राफ्ट। फिर चलिए अपनी गाड़ी छुक छुक करते हुए, जैसे यहाँ इनने एक आगे ले लिया, एक पीछे लग गया, एक ये होता है, ये इसको ये डिस्टेंस बनाए रखता है इनकी, ऐसे चलते जाते हैं। या फिर अपने देसी तरीका ये है कि ऐसी नदी में छोड़ दिया, दो यहाँ पर बीड़ी का सुट्टा लगाते हुए आगे बैठे होते हैं, दो पीछे होते हैं, दोनों गा रहे होते हैं, ये गाता है वो सुनते हैं, वो गाते हैं ये सुनते हैं, एक आध बीच में होता है, बस उसमें आराम से बैठ गए, दो चार दिन उनके कट जाते हैं, तब तक वो नीचे फॉरेस्ट के बाहर निकल आए।
तो बंडल, सेक्शन और राफ्ट। अब क्वेश्चन आता है कि अगर ये जो राफ्ट है, यहाँ पर जो बताया गया है ये स्टैंडर्ड है, हर जगह यही चीज़ें नहीं मिलती हैं कि आपका पूरा राफ्ट जो है वो सेक्शन और बंडल में बटा हो, लेकिन अपनी बुक्स में ये लिखा है तो अपने लिए यही सर्वसत्य है, इसी से चलना है क्योंकि एग्ज़ाम इसी से आएगा। लेकिन दुनिया में यही चीज़ें नहीं चलती हैं। जैसे ये लॉग राफ्ट है, यहाँ पर पूरे लॉग एक ही इकट्ठे हो रखे हैं, यहाँ पर कोई सेक्शन बंडल जैसी चीज़ नहीं है, सब के सब इकट्ठे हैं, पूरी जैसे सबमरीन बना रखी है इनने पानी में इसकी लॉग की। अब क्वेश्चन क्या है कि अगर ये जो राफ्ट है वो लॉग की है तो इसे हम बोलते हैं लॉग राफ्ट, अगर ये बम्बू की है तो इसे हम बोलते हैं बम्बू राफ्ट। अगर ये लॉग ना होकर के उसको आपने कन्वर्जन कर दिया और सॉन टिम्बर, कटा हुआ टिम्बर है, यानी कि वो चौखूटे वाले अपने इस टाइप के हैं, तो इसे बोलते हैं सॉन टिम्बर राफ्ट। इसे प्लांक, स्केंटलिंग, स्लीपर कुछ है तो हम बोलेंगे सॉन टिम्बर राफ्ट। अब क्वेश्चन क्या आएगा, जैसे राफ्टिंग में यहाँ लॉग राफ्ट में लिख रखा है कि 16 से 20 लॉग का एक बंडल होता है, फिर कुछ बंडलों का लगभग 8 से 10 बंडल होते हैं, उनका एक सेक्शन बनता है और 10 से 6 सेक्शन मिला करके एक लॉग राफ्ट बनता है। तो एक एवरेज, ओवरऑल एवरेज ऊंच नीच हो जाती है इसमें, नंबर ऑफ सेक्शन बढ़ जाएं या पर बंडल में नंबर ऑफ लॉग बढ़ जाएं। एक एवरा ओवरऑल 100 से 200 लॉग होते हैं एक राफ्ट में, इसे याद रखना है। और ये जो बम्बू की राफ्ट होती है उसमें ओवरऑल होते हैं लगभग 10,000 कलम, 10,000 बम्बू, बांस जो है उनके डंडे को कलम बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कलम। तो लगभग 10,000 कलम होते हैं एक बम्बू राफ्ट में। वो इस टाइप से होते हैं, 10 सेक्शन होते हैं, 10,000, तो एक सेक्शन में 1,000 बम्बू होते हैं। अब आप उसमें निकाल लो कि यहाँ पर 10 बंडल हैं तो हर बंडल में 100-100 बम्बू होंगे। तो इस हिसाब से एक में एक एवरेज दे के चलो, एक राफ्ट में बम्बू के में 10,000 होते हैं और बम्बू में 10 सेक्शन होते हैं। एक स्टैंडर्ड है, ऊंच नीच हो जाती है। अब इस पर कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, जैसे कि in bamboo raft bamboo bundle consist how many culm, एक बम्बू कलम में कितने होते हैं, तो 50 से 100 तक एवरेज अपना कलम निकल आते हैं। दूसरा, how many section in bamboo raft, लगभग अपने 10 सेक्शन के आसपास होते हैं, वो एवरेज यही चलता है, 10 सेक्शन 15 सेक्शन। अब पंद्रह, 10 से 15 दिया, अगर कोई 5 से 10 सेक्शन की बात करते तो अपन उस पर लेते हैं, एवरेज 10 के आसपास चलता है उसमें।
अब दूसरा वाला पार्ट, आपने ये जो राफ्ट बना ली है बड़ी वाली, इसमें कोई ब्रेक रेक तो लगाए नहीं है। अब नदी में आप गाने गाते हुए गुनगुनाते हुए चले जा रहे हैं, अब आपका स्टेशन आने वाला है तो आप रोकोगे कैसे? सामने वाले अगर वो जो डंडा बड़ा सा लेते हैं उसे नदी में डाल भी देंगे तो उससे रोकने वाली तो है नहीं, प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। तो ये इस टाइप की जो राफ्ट हैं उन्हें अगर रोकना हो या जो सिंगल सिंगल जो टिम्बर आ रहे थे, फ्लोटिंग हो रही थी, उन्हें रोकना हो तो नदी में क्या करते हैं, कुछ ऑब्स्टेकल लगा देते हैं। इनको बोलते हैं बूम। डच वर्ड है, डच वर्ड का मतलब होता है फ्लोटिंग ऑब्स्टेकल। कई बार पूछा गया कि बूम क्या है, वो डच वर्ड है। ये पूछा गया कि बूम डच वर्ड है और इसका मतलब पूछा गया कि इसका मतलब क्या है, वो है फ्लोटिंग ऑब्स्टेकल। इसमें क्या करते हैं, ऐसे डंडे लगा दिए तो जो इधर से वो आ, आ रहे हैं वो राफ्ट यहाँ टकरा गई और यहाँ पर रुक जाएगी, एक टाइप से ब्रेक का काम करेंगे। या फिर सपोज मान लो आपको यहाँ रोकना नहीं है, नदी आगे चली जाए, आप साइड में कोई कैनाल में घुसना चाहते हो तो आपको डायरेक्शन चाहिए, तो आप यहाँ पर इस टाइप की राफ्ट लगा सकते हो, वी शेप की। नदी ऐसी आ रही है, आप इधर से चले आ रहे हो, यहाँ पर आपने ऐसी राफ्ट लगा दी है तो ये आपको टकरा के इस कोने पर लगा देगी। या फिर आपने यहाँ से एक नदी बना, वो कैनाल बना रखी है और यहाँ पर आपकी पेपर मिल है, तो ये राफ्ट जो है यहाँ से घुमाएगी और सीधे धड़ाम से इधर घुसते चले जाओगे और पानी आपका इधर जा ही रहा है। तो ये जो राफ्ट है वो इस टाइप से ऑब्स्टेकल का काम कर देती है आपको। तो आपसे क्वेश्चन आया कि जो बूम है वो क्या है, वो डच वर्ड है। बूम का मतलब क्या है, फ्लोटिंग ऑब्स्टेकल होता है उसका मतलब। फ्लोटिंग ऑब्स्टेकल जो नदी के अक्रॉस बनाया जाता है, पर्पज होता है कि जो चीज़ें आ रही हैं उनको रोका जा सके, तो उसे क्या बोलते हैं, तो उसे बूम बोलते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया। ऐसे तीन तो क्वेश्चन यहीं कर लिए। अब कई बार क्वेश्चन आता है कि जो बूम है उसके कितने टाइप हैं, तो दो टाइप होते हैं, आप सिंगल आर्म या टू आर्म। वैसे और भी टाइप बना सकते हो। एक होता है जैसे अपन पुल बनाते हैं कम समय के लिए, लंबे समय के लिए, तो टेम्परेरी बोल दो या परमानेंट। परमानेंट है मतलब उसे सही तरीके से फिक्स बनाना पड़ेगा, टेम्परेरी है तो वो तैर रहा है, काम चल जाता है। यूज के हिसाब से सिंगल आर्म या टू आर्म है या सिंगल वे टू वे है, इसे ऐसे समझ लो कि जैसे नदी चली आ रही थी, ये आपने, आपको जो टिम्बर है उसे एक साइड में मोड़ना था, तो आपने क्या किया, ऐसे दो इंच और पे लगा के इसे लगा दिया, जो भी आएगा वो इधर मुड़ गया।
टू आर्म का मतलब आपने ऐसे किया, यहाँ वी शेप का लगाया, आपने बोला आधे इधर जाओ आधे इधर जाओ, बका के पीछे जाओ, तो इस टाइप का है। तो वी शेप या डबल आर्म, तो सिंगल आर्म डबल आर्म ऐसे बूम को कर देते हैं। यहाँ एक बूम का पिक्चर है कि ऐसे फ्लोटिंग टिम्बर जो है वो आकर के यहाँ फंस जाते हैं। ये फ्लोटिंग है पूरा, क्योंकि टिम्बर जो है वो पानी में तो डूबेगा नहीं, तो आपको ऑब्स्टेकल ऐसा चाहिए जो पानी के सरफेस पर है, नीचे की कोई दिक्कत होती नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग जो ट्रांसपोर्टेशन पढ़ रहे थे उसमें हम लोगों ने लैंड ट्रांसपोर्ट लैंड ट्रांसपोर्टेशन पढ़ लिया था। वाटर में हम लोगों ने फ्लोटिंग देख लिया। फ्लोटिंग के दो टाइप थे, टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग और, और फ्री फ्लोटिंग या river floating. Rafting and boom देख लिया। अब आती है वेट स्लाइड। वेट स्लाइड की थोड़ी स्टोरी समझ लो तो ज़्यादा बेटर है। अपना मेन मुद्दा आता है पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट के साथ क्या दिक्कत है कि वहाँ लगभग साल भर रेनफॉल होती रहती है, तो जो अंदर के एरिया हैं वहाँ पर अक्सर दलदल वाला रीजन रहता है। अब दलदल है तो ये पानी पूरे में भरा है, तो क्या किया जाए? यहाँ पानी इतना भी नहीं है कि आप फ्लोटिंग या राफ्टिंग कर सको, लेकिन इतना भी कम नहीं है कि इस पानी को ख़त्म कर दो और आप यहाँ पर ट्रैक्टर वगैरह लेके जाओ। तो वहाँ ऑप्शन आपके पास ये होता है कि जो भी है आप उसे स्लाइड करके लेके आओ। तो वेट स्लाइड का मतलब, वेट का मतलब गीला, मिट्टी गीली है, पानी ठीक ठाक है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है। स्लाइडिंग मीन्स खचोर के लेके आप आ रहे हैं। तो हम लोग क्या करते थे कि हाथी वगैरह लेके गए, उनसे लॉग बांधे और खचोर के लेके आए। तो ये कहाँ पर है? जहाँ कम है, शॉर्ट डिस्टेंस में हम लोग ये कर पाते थे। तो ये है वेट स्लाइडिंग। हिमालय वाले रीजन में भी कुछ जगह हम लोग इस टाइप की वेट स्लाइडिंग कर लेते हैं, लेकिन ये चीज़ें ज़्यादा करती नहीं है। मैंने मुद्दा इतना याद रखो कि शॉर्ट डिस्टेंस के लिए हम लोग वेट स्लाइडिंग कर सकते हैं। तो अब ट्रांसपोर्टेशन जो वाला था उसमें हम लोगों ने लैंड पढ़ लिया, वाटर पढ़ लिया, अब लास्ट वाला हिस्सा बचता है अपना एयर का। एयर के दो पार्ट हैं। एक तो है ये इस टाइप के जो अपने केबल होती हैं, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप नहीं है, ऐसी डोनाल्ड कन्वेयर बेल्ट होती है। तो इस टाइप के हम कहाँ करते हैं, पहाड़ी एरिया में। जब वहाँ पर सपोज ये पहाड़ी है, यहाँ पर कटाई का काम चल रहा हो, अब यहाँ तक आप टैक जो अपना ट्रक है उसे ले जाने का मतलब है आपको रोड बहुत घुमाना पड़ता है, पहाड़ों में बहुत घूमता है। कई बार जो सामने की डिस्टेंस है उसके लिए पंद्रह पंद्रह बीस बीस किलोमीटर तक जाना पड़ता है, ऐसे घूम घूम करके तब कहीं ऊपर पहुँच पाते हैं। फिर यहाँ से फिर ऊपर फिर फिर चढ़ेगा घूम के तब यहाँ जाएगा, तो पता पड़ा वो बीस किलोमीटर तो फालतू में घूम रहा है।
उसका एक सीधा सा तरीका है कि ये हम रोड डालें, पहले जंगल साफ़ करें, फिर रोड डालें, फिर ट्रक लेके जाएं, उससे बेहतर है एक काम करो, यहाँ एक कन्वेयर बेल्ट बना लो, पेड़ काटो, यहाँ लटकाओ और सीधे यहाँ पहुँचाओ। दो चार साल पेड़ काट लो, कन्वेयर बेल्ट का सामान बटोरो और निकल लो उस एरिया से। तो इस टाइप से हम लोग ये जो रोप वेज हैं इनके थ्रू भी निकालते हैं। वेस्टर्न कंट्रीज में आजकल हेलीकॉप्टर टोटल डेडिकेटेड हो गया इनके लिए। तो जैसे चॉपर वगैरह है, एरियल लॉगिंग सिस्टम, ये चॉपर लिया, लटकाया और निकाल के लेके चले गए। तो ये चॉपर से क्या बहुत ज़्यादा रिमोट लोकेशन पे भी आराम से कर लेते हैं। अपने लिए क्या है रोपवे में, जैसे Donald portable gravity ropeway, power ropeway, power ropeway में इंजन लगा होता है, वो रस्सी को घुमाता है। ये डोनाल्ड ट्रंप का मतलब क्या है कि एक ऊंचाई पे एक नीचाई पे, तो ये क्या करते हैं इस रस्सी में जैसे ही गोल गोल घूमती है, यहाँ से कटाई का काम कर रहा है, इनने यहाँ से लॉग जो है लटका दिया। अब लटक गया तो ग्रेविटी से वो खुद ही नीचे आएगा बेचारा, यहाँ तक आ गया, इनने उतार लिया। अब रस्सी है ये खाली हो गई कुंदा, ये कुंदा इधर चला जाएगा, ये वो ऐसे घूमता रहता है उनका। क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। Floating of timber in water is divided into, timber का पानी में जो फ्लोटिंग है उसे कितने टाइप में डिवाइड करते हैं? तो इसका आंसर है तीन, दो नहीं लगाना है आपको, तीन लगाना है। इसका जो ऑफिशियल आंसर था वो तीन ही था, लेकिन कुछ लोगों ने आंसर की में इसे दो लगा रखा था। तीन कौन से हैं? फ्लोटिंग जो है, पहला तो है आपका जो अपना इसमें आया था फ्लोटिंग वाला, दूसरा था वो बूम राफ्टिंग वाला, पहला फ्लोटिंग, दूसरा राफ्टिंग और तीसरा है वेट स्लाइड। वो भी तो उसी में फ्लोट होके चल रहा है आपका, कम होता है लेकिन हो रहा है उसमें। और बुक्स में तीन ही तरीके दिए गए हैं, तीन करके दिया गया है, तीन ही करना है आपको। अब यहाँ पर आके अपना जो ट्रांसपोर्टेशन का काम है वो हो गया। अब थोड़ा एक साइड से हट के इशू कर लेते, देख लेते हैं। जब ये क्लास स्टार्ट की थी तो उस टाइम पर बात की थी कि अपने यहाँ सबसे ज़्यादा जो वेस्टेज है टिम्बर का वो होता है ट्रांसपोर्टेशन वगैरह में। लॉगिंग पेड़ काटते समय बर्बादी है, उसका ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं तो कई बार वाटर ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है, दो चार लॉग खो गए, पानी में सड़ गए, डूब गए, या फिर काटते समय पेड़ सही से नहीं कटा, बहुत सारा टिम्बर वहाँ बर्बाद हो गया, खाई में गिर गए पेड़। तो अगर ओवरऑल देख लिया जाए तो ये जो टिम्बर का वेस्टेज है वो लगभग 50 से 55 परसेंट तक एवरेज वेस्टेज अपना चला जाता है। दूसरा तो वेस्टेज का ये बर्बाद बहुत ज़्यादा होता था, इसीलिए हम लोगों ने बटोट में लॉगिंग ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की थी।
दूसरा, जो मार्केट में टिम्बर आता है तो बात ये आती है कि जैसे मैं अगर कोई प्रिंटिंग के लिए आपको सपोज मैं ये मोबाइल बना रहा हूँ, मोबाइल की कीमत है दस हज़ार, तो मैं ये देखूँगा कि कंपनी कितना खर्च कर रही है, वैल्यू एडिशन कंपनी की तरफ से कितनी है और रॉ मटेरियल की कॉस्ट कितनी है। अगर रॉ मटेरियल की कॉस्ट है पाँच सौ रुपये और कंपनी पाँच सौ पे अपने हज़ार रुपये लगा के डेढ़ हज़ार के प्रोडक्ट को दस हज़ार में बेच रही है तो वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा रही है। लेकिन अगर पता पड़े कि इसका जो रॉ मटेरियल है वही आठ हज़ार का है, कंपनी पाँच सौ रुपये लगा के साढ़े आठ कर रही है, दस में बेच रही तो साढ़े आठ से डेढ़ हज़ार के आसपास ही मिल रही है, उसमें अभी टैक्स वगैरह जुड़े होंगे। तो अगर कंपनी का प्रॉफिट कम है तो इसका फ्यूचर एक्सपेंशन जो है या जो रिस्क बेयरिंग एबिलिटी होती है वो बहुत कम हो जाती है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर भी देखी जाती हैं फॉरेस्ट इकोनॉमिक्स में। तो क्वेश्चन ये आ जाता है कि जनरली जो हम लोग टिम्बर के प्रोडक्ट लेते हैं वो महंगे क्यों होते हैं? क्योंकि जो भी प्रोडक्ट है वो एक लिमिट से ज़्यादा प्राइस बढ़ाए नहीं जा सकते और उसका जो ट्रांसपोर्टेशन एक्सट्रैक्शन जो कॉस्ट है, कन्वर्जन कॉस्ट है, यही लगभग उसकी टोटल कीमत का पचास परसेंट बना लेता है। जबकि सोचो जंगल में हमने पेड़ तो लगभग फ्री में ही काट लिए, तब भी इतना पचास परसेंट कर लेता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है कि जो cost of felling conversion and transportation है वो एवरेज कितने परसेंट तक उसका बना लेता है, तो वो है लगभग पचास परसेंट तक। फिर एक आता है कि जो टिम्बर जो हार्वेस्टिंग सिस्टम है इसका मेजर कंपोनेंट क्या है, तो इसमें आप देख लोगे सभी आ जाते हैं उसका ऑल ऑफ द अबव. अब यहाँ पर हम लोग जो ये वाला पिलर था ट्रांसपोर्टेशन का, जो अपना दूसरा पिलर था, इसे कंप्लीट कर चुके हैं। अब इस वीडियो का अपना जो तीसरा पिलर है स्टोरेज का, उसे देखेंगे। तीन चार स्लाइड बचे हैं, ख़त्म हो जाएंगे। स्टोरेज के मामले में अपन दो तीन चीज़ों का ध्यान देते हैं। मान लेता हूँ ये मेरा है ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट, ये है ग्वालियर सिटी, ये है ग्वालियर सिटी और ये सिटी के पास एक एरिया है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, जहाँ पर ये पूरा पूरा अपना टिम्बर इकट्ठा करके रखते हैं जो ग्वालियर वालों को बेचते रहते हैं। इसको बोलते हैं सेल डिपो, जहाँ ये सीधी सीधी बेचने का काम किया जाता है। अब ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट बड़ा है, हो सकता है इसकी एक तहसील है यहाँ पर, कोई दूसरी तहसील यहाँ पर है, तीसरी तहसील यहाँ पर है। इस तहसील को ले लेते हैं, इस तहसील के अंदर कुछ पंचायतें होंगी। अब यहाँ पर क्या चल रहा होगा, ये पंचायत है, इसे बड़ा ले लेते हैं।
ये किसी का गाँव है, यहाँ पर एक छोटा सा कंपार्टमेंट है, यहाँ पेड़ों की कटाई का काम चल रहा है। ये छोटा सा कंपार्टमेंट है, यहाँ पेड़ों की कटाई का काम चल रहा है। ये छोटा सा कंपार्टमेंट है, यहाँ पेड़ों की कटाई का काम चल रहा है। तो सबसे पहले क्या होगा कि यहाँ से जो पेड़ों की कटाई का काम चल रहा है, ये इन पेड़ों को इकट्ठा करते जाएँगे यहीं पे जहाँ पर कटाई हो रही थी। और यहाँ किसी पंचायत लेवल पे एक एरिया में सपोज यहाँ पर जो यहाँ काट के इकट्ठा कर रहे थे, इसे ये बोल देते हैं फॉरेस्ट डिपॉट, क्योंकि वो वहीं पे है जहाँ पर पेड़ों की कटाई छटाई का काम चल रहा है। लेकिन ये इस पंचायत के अंदर चल रहा था। अब पंचायत से इतना माल नहीं निकलता कि सीधा ग्वालियर तक भेजा जा सके। तो ये जो पंचायत से जो भी निकला, ये अपना इनका सपोज ये जो है इनका ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट की छोटी यूनिट क्या है उससे नीचे की ब्लॉक जहाँ पर एसडीएम बैठता है। तो आसपास की जितने भी पंचायतें थीं उन सभी का जो टिम्बर है वो ब्लॉक के पास आ जाएगा। तो ब्लॉक में जो डिपो हुआ, जो आपकी तहसील में जो डिपो हुआ, उसे हम बोल सकते हैं कि वो एक बीच का डिपो है, इंटरमीडिएटरी डिपो है। तो नीचे की जो है पंचायत लेवल पे या आपके खेत लेवल पे है फॉरेस्ट डिपो, इसके बाद जो आपकी तहसील है वहाँ पर है इंटरमीडिएटरी मध्य वाला डिपो। ये इंटरमीडिएटरी डिपो क्या करेगा, जो आसपास के जो डिपो हैं जिनसे जो टिम्बर आ रहा है उसे अपने पास इकट्ठा करेगा और उसे वहाँ सेग्रीगेट करेगा। सेग्रीगेट करने का काम कैसा कि अच्छा यहाँ यहाँ से मिल करके ये टीक इकट्ठा कर दिया, साल इकट्ठा कर दिया, बबूल अलग कर दिया, तो ऐसे वहाँ सेग्रीगेशन का काम हो जाता है। क्योंकि पंचायत लेवल पे इतना पॉसिबल नहीं है कि टीक को अलग भेजा जाए, साल को अलग, वहाँ पर तो पूरा माल ही आधा ट्रक का निकला, तो संभव नहीं है सेग्रीगेशन। तो ये ब्लॉक लेवल पे या इंटरमीडिएटरी डिपो पे हम ये माल को सेग्रीगेट कर लेते हैं। फिर सेग्रीगेट करके जो ग्वालियर के मतलब का होगा वो यहाँ पर ग्वालियर भेज देगा। जो सपोज यहाँ पड़ोसी दूसरा मार्केट है, सपोज यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट भिंड है, तो जो भिंड की लकड़ी मतलब का होगा, भिंड में सपोज प्लाईवुड इंडस्ट्री है तो भिंड के जो मतलब का है वो भिंड भेज देगा। यहाँ पर कोई पेपर मिल है उसके लिए मतलब का जो होगा वो वहाँ पर भेज देगा। तो इस टाइप से इंटरमीडिएट डिपो पे इनका सेग्रीगेशन होगा। अब एक होता है सेल डिपो जो किसी बड़ी सिटी के पास है, भिंड में भी भेजेगा तो यहाँ पर जो सेल डिपो है उसी को भेजेंगे, या इंडस्ट्री के पास जो होगा तो वही सेल डिपो को ही भेजा जाएगा। तो ऐसे आपके पास लोकेशन के हिसाब से तीन डिपो होगा। एक फॉरेस्ट डिपो जो बिल्कुल जंगल में है, जो वहाँ पर आसपास की लकड़ी इकट्ठी करते हैं और वहाँ पर पेड़ को लॉगिंग, बार्किंग, डी बार्किंग, बार्क वगैरह निकालना सब काम करते हैं। फिर वो वहाँ से आते हैं इंटरमीडिएटरी में जहाँ सेग्रीगेशन करते हैं, और फिर आके आते हैं सेल डिपो पर ये सामान वहाँ पर आकर के सेल डिपो में यहाँ बेचने का काम किया जाएगा। यहाँ लकड़ी जब तुम्हारी आएगी तो उसमें देखा जाएगा कि क्या कोई डिफेक्ट है, कोई बीमारियाँ हैं। वहाँ लकड़ी को सुखाया जाता है, सीजनिंग का काम किया जाएगा, लकड़ी को प्रिजर्वेशन का काम किया जाएगा। ये दोनों इसलिए बोल रहा हूँ, सीजनिंग, वुड सीजनिंग और वुड वुड प्रिजर्वेशन। अगले वीडियो में हम लोग इन दोनों टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो वहाँ लकड़ी को सुखाने का, प्रिजर्व करने का काम किया जाएगा। वहीं इनकी ग्रेडिंग की जाती है उनके डिफेक्ट के हिसाब से, और वहीं पे इन्हें ऑक्सीजन करके बेच दिया जाता है। तो इस टाइप से आपके डिपो अगर लोकेशन के हिसाब से बात की जाए तो तीन हो गए, फॉरेस्ट डिपो, बीच का ट्रांजिट डिपो और सेल डिपो। और अगर आप साइज के हिसाब से बोल दोगे तो छोटा बड़ा उस हिसाब से बोल सकते हो, जगह के हिसाब से बोल सकते हो कि आपने ज़मीन पे बनाया है, पानी में, जैसे कि ये डिपो जो है वो पानी में बना रखा है। अब इनके पास ज़मीन पे जगह ही नहीं है इतनी, तो इन्हें पानी में बना रखा है। और फिर दूसरा, पेपर मिल वाले भी अक्सर पानी में बना देते हैं, क्योंकि पानी में टिम्बर पड़ा रहेगा तो जो लिग्निन वगैरह है वो घुल के निकल जाता है, तो इनका केमिकल जो है वो कम लगता है। ये देखो डिपो की पिक्चर है। यहाँ पर क्या है कि सपोज आसपास से आ रही होगी, ये इंटरमीडिएट डिपो दिखता है। ये इंटरमीडिएट डिपो में जैसे टिम्बर आ रहा है उसकी इनने ग्रेडिंग सी थोड़ा सेग्रीगेशन का काम कर रखा है, इनने अलग अलग लकड़ी डाल रहे हैं। ये यहाँ पर ये जो चैम्बर है यहाँ सुखाने का काम कर रहे हैं, ये सीजनिंग चैम्बर है, यहाँ लकड़ी सुखाई जाती है, लेकिन बहुत बड़ा नहीं है, ये सेल वाला तो नहीं है और फॉरेस्ट डिपो भी नहीं है, इंटरमीडिएटरी वाला है जहाँ ग्रेडिंग वो इनका सेग्रीगेशन का काम चल रहा है। तो ये रहा है अपने डिपो का काम। अब अभी तक हम लोगों ने क्या किया है, पेड़ों को जंगल से काट लिया है, उसको कन्वर्ज कर लिया है, उसको ट्रांसपोर्ट कर लिया और उसे यहाँ रख लिया है सेल डिपो में। सेल डिपो तक हम लोग पहुँच चुके हैं। अब हम आगे की वीडियो में क्या करने वाले हैं, ये जो लकड़ी रखी है इसको सुखाएँगे, यानी कि सीजनिंग करेंगे। ज़रूरत पड़ी तो इसको प्रिजर्व करेंगे। कुछ और चीज़ें भी हैं, कंपोजिट वुड वगैरह है तो वो भी बनाएँगे। कई बार लकड़ी की कमी होती है तो हम कंपोजिट वुड बनाते हैं या इम्प्रोवाइज वुड बनाते हैं। तो एक तो वो पढ़ेंगे। दूसरा, ये डिपो में जब टिम्बर आ चुका है, कौन से सेल डिपो में, तो यहाँ पर हम बेचेंगे। अब बेचेंगे तो उसके लिए ग्रेडिंग करेंगे, क्वालिटी वन की, सेकंड क्वालिटी, थर्ड ग्रेड के माल, तो ग्रेडिंग की जाएगी यहाँ पर। ग्रेडिंग किस बेस पे की जाएगी, तो कुछ बीमारियाँ होंगी तो जो बिल्कुल बीमारियों से फ्री पेड़ हैं, डिफेक्ट डिफेक्ट फ्री हैं, उन्हें एक ग्रेड, जिनमें कम डिफेक्ट हैं बी ग्रेड, बहुत ज़्यादा बर्बाद हैं तो सी ग्रेड। तो ऐसे टिम्बर की ग्रेडिंग करेंगे। तो पहले तो हम अगले चैप्टर में या अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे टिम्बर की जो डिफेक्ट हैं उन्हें डिस्कस करेंगे, उसके हिसाब से हम थोड़ा बहुत ग्रेडिंग देख लेंगे। फिर हम ये वुड को जो सुखाने का काम है वो देखेंगे, वुड को प्रिजर्व करने का काम देखेंगे। सेल लकड़ी को कैसे बेचा जाए वो अपने सिलेबस का पार्ट नहीं है, उसे नहीं देखेंगे यहाँ पर। और एक और होता है कि लकड़ी के क्या यूज हैं, वो और देख लेंगे। यहाँ पर आके अपना वुड साइंस टेक्नोलॉजी वाला पार्ट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। इसमें एक चीज़ और है, वुड की जो प्रॉपर्टी है, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी, उससे क्वेश्चन आते हैं, तो उसे और देखेंगे अगले वीडियो में। अब डिपो के कुछ क्वेश्चन हैं उन्हें देख लेते हैं कि जैसे क्वेश्चन पढ़ लेना, इसमें ऐसा कुछ है नहीं, आप पढ़ोगे समझ में आ जाएगा आपको। कहीं दिक्कत आती है तो क्वेश्चन बिल्कुल पूछ लेना। यहाँ आके अपना ये वाला पार्ट जो वीडियो का है वो कंप्लीट हो जाता है।